हेलो दोस्त, स्वागत है आप सभी को SSC GD 2024 की RWA की Mock Test Analysis में। अभी हाल ही में संडे को 21 जनवरी 2024 को को वीकली Mock Test हुई थी, उसके हम लोगों ने आज सॉल्यूशन करने वाले हैं। आज का हमारा पहला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि किसी संख्या के 40% और समान संख्या के 33% का औसत 73 है, उस संख्या के एक बटा पाँच और एक बटा चार का औसत ज्ञात करें। आपको पता होगा दोस्त कि संख्या बराबर हमारे पास क्या होती है और औसत बराबर क्या होती है। ये क्वेश्चन नंबर हमारे पास वन है। आपको पता है कि औसत बराबर हमारे पास क्या होती है। औसत बराबर होती है कुल पदों का योग। क्या होती है? कुल पदों कुल पदों का योग बटा में आपका होती है जाकर के कुल संख्या कुल संख्या होती है। क्या होती है? पदों की संख्या होती है। ये बात आपको पता होगा। वो कहता है कि किसी संख्या के 40%, किसी संख्या के 40% और समान संख्या के 33% का औसत तैत का, का, का औसत कितना है? का औसत जो है वो आपका 73 है। औसत हमारे पास यह है और कुल पद हमारा जो है उसको निकाल लेते हैं। तो किसी संख्या का 40% और समान संख्या के 33%। देखिए दो संख्या आपके पास है, एक तो आपका 40 है और दूसरा आपका कितना है, आपका एक 33 है। और पदों की संख्या कितना है, एक और एक दो है। कितना है? एक एक दो है। उसके बाद में औसत संख्या बता रहा है, वो कह रहा है कि हमारे पास औसत संख्या है वो कितना है, 73 है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत खूब। चलिए बहुत संख्या हम लोगों ने देख लिया है कि हमारे पास जो होती है वो आपका 40 और 73, 40 और 33 कितना होती है आपका, 40 और 33 आपका 73 होती है। वटा में आपका 2 हो जाएगा, बराबर में आपका हो जाएगा 73 हो जाएगा। 73 से 73 हमारे पास कैंसिल हो जाएगा, एक बराबर हमारे पास 2 हो जाएगा। आपको पता होगा कोई भी संख्या अपने आप में अपने आप में हंड्रेड होती है, यानी कि हमारे एक के मान सौ है तो यानी कि सौ का मान कितना होगा, तो हमारे पास दो सौ होगा। कितना होगा, दो सौ होगा। तो वो कहता है कि उस संख्या के एक बटा पाँच, उसी संख्या का मतलब इसी संख्या का आपका जो है वो एक बटा पाँच कितना होगा, तो एक बटा पाँच आपका होगा पाँच चौके बीस, यानी कि हमारा जो संख्या होगा कितना होगा आपका एक चालीस होगा। चलिए जी, बहुत बढ़िया, बहुत खूब। फिर कहता है उसी संख्या का एक बटा चार, उसी संख्या का एक बटा चार यानी कि आपका जो दो सौ, तो आपका चार पचे के बीस कितना हमारे पास हो जाएगा, तो आप कहेंगे पचास हो जाएगा जी। अच्छा, कहता है कि इसका इसका औसत ज्ञात कीजिए। आपको पता होगा औसत बराबर कुल पदों का योग बटा में पदों की संख्या होती है, यानी कि हमारे पास दो संख्या है पचास और प्लस में आपका चालीस है, तो पचास और चालीस कितना हो जाएगा, आप कहेंगे नब्बे हो जाएगा, और बटे में दो संख्या है तो दो से इसको गुना भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा पैंतालीस हो जाएगा। तो आपका जो है वो, चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि कहता है कि सेकंड हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि ए और बी किसी कार्य को क्रमशः चौबीस दिन और चालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ आठ दिन तक कार्य करते हैं। सी शेष कार्य को चौदह दिन में पूरा करता है। एक साथ एक साथ आपका जो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, एक साथ कार्य करते हुए, एक साथ कार्य, एक साथ कार्य करते हुए, एक साथ एक साथ कार्य करते हुए ए और सी समान कार्य का पचहत्तर परसेंट भाग कितने दिन में पूरा करेंगे। तो क्वेश्चन का आपका लेवल आपको पता होगा कि ए ए और बी किसी कार्य को क्रमशः चौबीस दिन और आपका जो है वह चालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ आठ दिन तक कार्य करते हैं। सी शेष कार्य को चौदह दिन में पूरा कर सकता है। एक साथ कार्य करते हुए ए और सी समान कार्य का पचहत्तर परसेंट भाग कितने दिन में पूरा कर देंगे। आंसर तो दे रहा हमारा दस दे रहा, लेकिन देखते हैं हमारे पास क्या आती है सॉल्यूशन में। कहता है कि <clears throat> ए और बी किसी काम को चौबीस दिन और आपका जो है चालीस दिन, आपका ये ए है और आपका जो है ये बी है। ये कहता है कि वो कहता है कि चौबीस दिन और चालीस दिन में पूरा करते हैं। एक तो करते हैं आपका चौबीस दिन में करते हैं और एक तो करते हैं चालीस दिन में। मतलब ए और बी कोई इंसान का नाम है जो एक तो चौबीस दिन में करता है और दूसरा जो आपका है वो चालीस दिन में पूरा करता है। क्या आप इस बात को मान रहे हैं? फिर कहता है कि वे एक साथ आठ दिन तक काम करता है। अच्छा, टोटल जो हमारे पास काम है उसको हम लोग सबसे पहले निकालने का काम करते हैं। तो टोटल वर्क आपका जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो टोटल वर्क आप इन दोनों का आराम से एलसीएम ले लीजिए, जहाँ तक आप पहुँच सकते हैं वहाँ तक पहुँच जाइए, आगे प्रोसेस नहीं होता है, आपके साथ बहुत लोग खड़े हो जाएंगे। यानी कि चालीस का चालीस, चालीस दुनिया से चार तिया के बारह, यानी कि आपका जो हो जाएगा वो एक सौ बीस हो जाएगा। चौबीस पच्चीस बीस से होती है और चौबीस चालीस तिया एक सौ बीस से होती है। मतलब इसका जो एफिशिएंसी है वो तीन है और इसका जो एफिशिएंसी है वो एक सौ बीस है। टोटल वर्क आपका जो आ गया एक सौ बीस आ गया। लेकिन क्वेश्चन ये नहीं बोल रहा है कि आप टोटल वर्क निकाल लीजिए, कहता है कि वे एक साथ आठ दिन तक कार्य करते हैं, ये पांच काम करते हैं और ये तीन काम करते हैं, तो यानी कि पाँच और तीन काम करते हैं, यानी कि आठ काम करते हैं। और कहता है कि आठ दिन तक साथ करता है, अगर आठ दिन तक वो साथ करता है तो एक दिन में वो आठ काम करता है, तो आठ दिन में वो कितना काम कर रहा होगा, तो आप कहें कि वो आठ दिन में चौंसठ काम कर रहा होगा। हमारे पास कामों की संख्या एक सौ बीस है, जिसमें से इन दोनों ने मिलकर के चौंसठ काम कर दिया है, तो आप कहेंगे कितना बचा जी, आप कहेंगे तो आप इसको कुछ घटा लीजिए, दस में से छः चार गए तो आपका बचेगा छः और ग्यारह में से छः गए तो आपका बचेगा पाँच। यानी कि आप जो काम शेष जो बच रहा है, शेष काम बच रहा है वो आपका छप्पन बच रहा है। तो कहता है कि सी शेष कार्य को चौदह दिन में पूरा कर देते हैं। अगर छप्पन अगर अगर छप्पन काम है कोई चौदह दिन में पूरा करता है, कोई भी इंसान करता है, तो आप कहें कि जो इंसान पूरा करेगा उसका एफिशिएंसी चौदह का चौदह, चौदह अट्ठाईस, चौथिया बयालीस, चौदह चौ छप्पन, उसका एफिशिएंसी चार रहा होगा। आप यही तो कहेंगे ना कि जो इंसान अगर किया होगा इसको चौदह दिन में, उसका एफिशिएंसी चार से कम हो ही नहीं सकता, चार से ज़्यादा हो ही नहीं सकता। तभी तो अगर चार अगर अगर चौदह से अगर ज़्यादा, अगर चार से एफिशिएंसी से ज़्यादा कर रहा है, अगर पाँच एफिशिएंसी से कर रहा, तो आपका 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 वो पहले हो जाएगा, या तो फिर कम से करा तो उसका ज़्यादा दिन लगेगा, ऐसा कुछ होगा। तो आप कहेंगे चार के एफिशिएंसी से वो कर रहा, कहता है कि चार के एफिशिएंसी से कर रहा छप्पन काम को, ठीक है जी। एक साथ कार्य करते हुए ए और सी, एक साथ कार्य करते हुए ए और आपका सी, एक एफिशिएंसी आपका है जो पाँच है और सी का एफिशिएंसी मैंने आपको निकाल दिया कि आपका जो है वो <clears throat> चार है, दोनों मिलाकर के पाँच चार नौ होगा। अब शेष ये बोलता है कि सामान्य कार्य का पचहत्तर परसेंट भाग कितने दिन में पूरा कर लेंगे। बोलता है कि सामान्य कार्य मतलब वही कार्य को, वही कार्य के पचहत्तर परसेंट भाग, हमारे पास काम कितने हैं जी, आप कहेंगे एक सौ बीस है, उसका पचहत्तर परसेंट वो करवाने के लिए बोल रहा है हमारे पास, तो पचहत्तर परसेंट यहाँ से निकाल लेते हैं तो कितना हो जाएगा <clears throat> पच्चीस तिया के पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, चार तियाई के बारह, यानी कि तीन तिया के नौ, यानी कि नब्बे काम है। और उसको से करवाएंगे किसको से, आप कहेंगे ए और आपका जो है वो सी से करवाएंगे। किससे करवाएंगे, ए और सी। तो कितना दिन हमारे पास लाएगा, तो आप कहेंगे कि दस दिन में वो निपटा देगा। तो दस दिन हमारे पास करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि एक समूह में विद्यार्थियों का औसत वजन, एक समूह में विद्यार्थियों का औसत वजन पचहत्तर पॉइंट चार किलोग्राम था। बाद में पचहत्तर पॉइंट नौ किलोग्राम और तिहत्तर पॉइंट आठ किलोग्राम और उनासी पॉइंट पाँच किलोग्राम और सतासी पॉइंट चार किलोग्राम वजन वाले चार विद्यार्थी समूह में शामिल हो गए। परिणाम स्वरूप समूह के सभी विद्यार्थियों का औसत वजन ज़ीरो पॉइंट टू फोर किलोग्राम बढ़ गया। प्रारंभ में समूह में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? जैसा कि क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ लिया, क्वेश्चन जो कह रहा था कि एक जो एक समूह के विद्यार्थियों का औसत वजन कितना है जी, आप कहें कि वो एक समूह में जो विद्यार्थियों का जो वजन था, औसत वजन था, वो आपका इतना था, इतना ग्राम था, इतना किलोग्राम था, सॉरी केजी था। <clears throat> लेकिन वो कहता है कि चार लोग और आ जाते हैं और उसके वजह से उसके औसत में ज़ीरो पॉइंट टू फोर बढ़ जाते हैं। अच्छा, जीरो पॉइंट जब टू बढ़ जाता है तो इसको में हम ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ रहे होंगे। आपके रिजल्ट जो आ रहे होंगे आपके पास वो आ रहे होंगे पचहत्तर तो आपका होगा ही होगा, और आपका जो हो जाएगा चार और दो आपका छः हो जाएगा और चार की चार हो जाएगा, यानी कि पचहत्तर पॉइंट सिक्स फोर आपका जो है वो औसत आ रहा होगा। लेकिन एक आता है कि इतना औसत बढ़ गया, इतना औसत बढ़ गया किसके वजह से, वो चार लोगों के वजह से बढ़ गया। तो यानी कि वो चार से हम गुना कर देंगे तो इसका टोटल औसत निकल जाएगा। आप कहेंगे चार चौके सोलह के छः बाकी हाथ में एक, छः चौके चौबीस और छः चौ चार चौके सोलह के छः बाकी हाथ में एक और छः चौके चौबीस और एक पच्चीस के पाँच बाकी हाथ में दो और पाँच चौके बीस और दो बाईस के दो बाकी हाथ में दो, सात चौके अट्ठाईस और दो आपका तीस। ये आपका हो गया ये टोटल, मतलब टोटल जो औसत बढ़ा था उसका योग हो गया। लेकिन वो कहता है कि चार विद्यार्थी और अलग से आ गया जिसका जो औसत है, जिसका जो वजन है वो कितना था, आप कहेंगे कि उसका जो वजन दिया हुआ था वो दिया हुआ था चार अन्य लोग आए, क्या है, चार अन्य लोग ग्रुप में आए, तो चार अन्य लोग जो आए उसका वजन जो कितना हो जाएगा, तो आप कहें कि बहत्तर पॉइंट कितना था, बहत्तर पॉइंट नाइन था, प्लस में आपका जो था तिहत्तर पॉइंट एट था, उसके बाद में आपका जो है उनासी पॉइंट पाँच है, कितना है उनासी पॉइंट पाँच है, प्लस में आपका जो है उनासी पॉइंट पाँच, फिर सतासी पॉइंट चार है, कितना है सतासी पॉइंट चार है, ठीक है जी। अब चलिए इसको हम लोग जोड़ लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, ऐसे जोड़ लीजिए जल्दी जोड़ जाएगा। बहत्तर और बहत्तर और तिहत्तर कितना हो जाएगा, बहत्तर और तीन पचहत्तर और पचहत्तर और सत्तर आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ पैंतालीस और एक तो एक सौ पैंतालीस और उनासी, तो एक सौ पैंतालीस और नौ जोड़ दीजिए तो एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस और नौ आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ, एक सौ, एक सौ चौवन हो जाएगा, एक सौ चौवन, अरे एक सौ चौवन और सत्तर, तब कहेंगे एक सौ, एक सौ, एक सौ, एक सौ चौवन और एक सौ चौवन और सत्तर आपका हो जाएगा जाकर के दो सौ चौबीस हो जाएगा, नहीं दो चौबीस और दो सौ चौबीस और सतासी, दो सौ चौबीस और सात आपका हो जाएगा जाकर के इकतीस, दो सौ इकतीस और दो सौ इकतीस और अस्सी आपका हो जाएगा दो सौ, दो सौ इकतीस, दो सौ इकतीस और आपका अस्सी आपका हो जाएगा जाकर के यानी कि तीन सौ ग्यारह हो जाएगा, तीन सौ ग्यारह, तीन सौ ग्यारह लिख लेते हैं। फिर दशमलव, फिर चार और चार और चार, चार और पाँच नौ और नौ और नौ और नौ और नौ और आठ आपका सत्रह और सत्रह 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 और नौ आपका हो जाएगा जाकर के सत्रह और नौ, सत्रह और नौ आपका हो जाएगा जाकर के छब्बीस, सत्रह नौ छब्बीस। अब इसको जोड़ लेते हैं क्योंकि एक अंक यहाँ पे बाद है तो इसको जोड़ लेते हैं तो आपका तीन सौ ग्यारह, बारह और एक तेरह, यानी कि तीन सौ आपका जो आ जाएगा तेरह आ जाएगा, पॉइंट आपका सिक्स आ जाएगा, कुछ इस तरह से आ जाएगा। हमारे पास वो कहता है टोटल जो आता है, औसत जो आता है वो इतना आता है, इसका योग जो आता है वो इतना आता है, इन दोनों में से हम घटा देते हैं, यानी कि तीन जीरो दो आपका दशमलव पाँच छः आ जाएगा। घटा लेते हैं, दस में से दस में से छः गए तो आपका बचेगा चार और आपका बचेगा जीरो पॉइंट तीन में से दो जाएगा तो कितना हुआ, तीन में से दो जाएगा तो आपका बचेगा एक, और एक में से जीरो जाएगा तो आपका बचेगा एक, और ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा।
ये इतना जो है वो इसका औसत आया, बढ़ा हुआ औसत आया। लेकिन क्वेश्चन कहता है कि नहीं जी बढ़ा हुआ औसत मेरे पास ये नहीं है, ये आपका बढ़ा हुआ है, क्योंकि इसको जो हम निकाले और इन सब का जो चारों का आया वो टोटल का योग निकाले और इन टोटल में जो औसत था उन्हीं का जो योग है वो निकाले, क्योंकि पहले जो है वो जीरो पॉइंट इतना जोड़ दिए तो उसका औसत जुट गया और उसके बाद चार से गुना किए तो उन सभी का आपका जो है वो औसत का योग निकल गया, लेकिन उन चारों का जो योग है वो इतना है, तो बढ़ा हुआ आपका तो इतने ना होगा ना। जैसे आप टोटल औसत जो आपके पास इतना दिया हुआ है और उन चारों के आने से आपका औसत जो है वो इतना हो गया है और टोटल जो है वो योग जो है वो उतना है और इसका भी योग इतना है, तो यानी कि आपका जो बढ़ा हुआ है वो तो आपका वही होगा। अब क्वेश्चन जो कहता है वो कहता है कि नहीं जी मेरा तो बढ़ा है जीरो पॉइंट टू फोर बढ़ा है, लेकिन मैं कहता हूँ कि नहीं जी आपका जो बढ़ा है वो ग्यारह पॉइंट जीरो फोर बढ़ा। दोनों को एक काम करते हैं, कंपेरिजन कर देते हैं, तो आपका एक दशमलव से एक दशमलव खत्म हो गया, इसका मतलब है कि वन वन जीरो फोर बटा में आपका चौबीस। अब देखिए चौबीस से कितना बार में भागा लाएगा। सबसे पहले अगर इसको हम लोग आसान करते हैं तो ये कितना से जाएगा यार, आपका हो जाएगा जा करके चार से काम करते हैं, काट ही लेते हैं, चार दूनी के आठ और आठ तीन ग्यारह, यानी कि चार से चार से कटेगा, चार छक्का चौबीस और चार दूनी के आठ तीन ग्यारह, यानी कि तीस, चार सते के अट्ठाईस, दो बचा यानी कि चार छक्का चार दूनी ग्यारह, चार तीन बारह, चार सोलह, चार पाँच चार छक्का चौबीस, छः से काटते हैं तो आपका हो जाएगा छः दूनी बारह, छः तिया का अठारह, छः चौके चौबीस, चौबीस और तीन, चौबीस और तीन सत्ताईस, तीन और चार छः जो छः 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 का छत्तीस, यानी कि आपका जो आ जाएगा वो आपका छियालीस आ जाएगा। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि डेढ़ सौ मीटर तथा आपका एक सौ बीस मीटर लंबी लंबी दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में चलकर एक दूसरी को एक दूसरे को दस सेकंड में पार कर लेती है। तदनुसार यदि दूसरी रेलगाड़ियां की गति तैंतालीस पॉइंट दो किलोमीटर प्रति घंटा हो तो पहले की गति कितनी है, तो पहले की गति आपका जो है वो कितना पूछ रहा है। आपको ये बात पता होगा कि आपका जो है पता होगा ही होगा कि जब भी कोई रेलगाड़ी किसी चीज़ को पार करती है तो वो अपने लंबाई और आपका उस चीज़ की लंबाई को पार करती है। तो कहता है डेढ़ सौ मीटर और एक सौ बीस मीटर लंबी रेलगाड़ी विपरीत दिशा में चल रही है, यानी कि उसका जो दूरी हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा, आपका एक डेढ़ सौ हो जाएगा और प्लस में आपका हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा, यानी कि आपका कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे पंद्रह और पंद्रह और दो सत्रह और दस सत्ताईस, यानी कि दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर आपका जो है उसका मीटर हो जाएगा। अच्छा, ये उसका दूरी हो गई। दूरी बराबर होती है चाल गुने समय होती है। चाल उसका कितना है, आप कहेंगे एगो के चाल तो दिया हुआ नहीं है और दूसरे का जो चाल दिया हुआ है वो दिया हुआ है तैतालीस पॉइंट टू दिया हुआ है। तो ये आपका हो गया चाल हो गया। और उसके बाद जो दिया हुआ है वो वो दिया हुआ है, ये जो दिया हुआ है किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हुआ है, और किलोमीटर घंटा में जो है वो आंसर तो देता है वो किलोमीटर में ही देता है। तो एक काम करते हैं, मीटर को हम किलोमीटर में बनाते हैं। तो जब भी मीटर को किलोमीटर में हम लोग मीटर को हम लोग किलोमीटर में बनाते हैं तो अठारह बटा पाँच से गुना करते हैं, यानी कि अठारह तो आपका इधर ही रह जाएगा और पाँच जो है वो इधर खसा के इधर आ जाएगा। इसको जो है वो कहता है दस सेकेंड में, दस सेकेंड में, दस सेकेंड में पार कर जाती है, दस सेकेंड में पार कर जाती है। अब इसको हम लोग सोल्यूशन करते हैं, देखिएगा तो सोल्यूशन अगर करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक शून्य से एक शून्य कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर इसको से अगर गुना करते हैं तो आपका पाँच एस आ जाएगा, पाँच एस और प्लस में आपका आ जाएगा जाकर के पाँच दूनी के दस के जीरो बाकी हाथ में एक, और पाँच तिहाई के पंद्रह और एक सोलह के छः बाकी हाथ में एक, पाँच चौके बीस और एक इक्कीस, दशमलव एक अंक के बाद हो जाएगा। उसके बाद में आपका हो जाएगा अट्ठारह गुने में आपका हो जाएगा जाकर के सत्ताईस हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो इसको गुना करते हैं तो आपका हो जाएगा जाकर के, यहाँ से गुना करते हैं तो आठ सते के छप्पन के छः बाकी हाथ में पाँच और आठ दूनी के सोलह और सोलह और सोलह और सात आपका हो जाएगा जाकर के सोलह और सात आपका तेईस और तेईस और तेईस और तेईस और पाँच आपका हो जाएगा तेईस और पाँच आपका अट्ठाईस के आठ बाकी हाथ में दो और दो एक दो और दो दूनी के चार सौ छियासी आ जाएगा। चार सौ छियासी में इधर आपका जाकर के ये घट जाएगा दो सौ के सोलह, तो कितना बचेगा आपका, तो वो आपका बचेगा जाकर के छः में से छः जाएगा तो आपका जीरो बचेगा, और आठ में से एक जाएगा तो आपका बचेगा सात, और चार में से दो जाएगा तो आपका बचेगा दो सौ सत्तर। बटा में आपका हो जाएगा पाँच, यानी कि पाँच से काटेंगे तो आपका बचेगा जाकर के पाँच पाँच छः पच्चीस, पाँच छः पच्चीस और पाँच छः का तीस आपका हो जाएगा, जो कि आपका जो है वो गलत उत्तर है। तो यार सही कैसे होगा? एक काम करते हैं, ये तो अट्ठारह गुने में एक सौ बीस और दो सौ सत्तर होती है ना, दो सौ सत्तर होती है। और फिर मीटर से किलोमीटर में जाते हैं, मीटर से किलोमीटर तो अठारह बच्चा पाँच से गुना तो पाँच आपका इधर चल जाएगा, गुने में आपका दस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा जाकर के ठीक है, तो ये आपका एस वन हो जाएगा, पाँच एस हो जाएगा, और फिर आपका हो जाएगा जाकर के पाँच दूनी दस को जीरो बाकी है, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह के चौ बाकी में पाँच चौके बीस और एक इक्कीस, यानी कितना हो जाएगा। फिर ये जाकर फिर ये दोनों का गुना हो जाएगा तो आपका आठ सत्तर के छप्पन एक छः बाकी हाथ में पाँच और आठ दूनी के सोलह और सोलह और सात आपका हो जाएगा जाकर के तेईस और तेईस और पाँच अट्ठाईस के आठ बाकी हाथ में दो और दो एक दो और दो दूनी के चार, इसमें से आपका दो सौ सोलह जाकर घटेगा तो कितना छः में छः जाएगा तो आपका जीरो, आठ में से एक जाएगा तो आपका बचेगा सात और चार में से दो जाएगा तो दो, फिर आपका पाँच यहाँ पे बचेगा तब पाँच से इसे भाग देगा तो पापा छः पच्चीस छब्बीस सत ओ तोरी करे, अच्छा यहाँ पे दो बचेगा ना, और फिर जीरो उतरेगा तो पाँच चौके बीस हो जाएगा, सॉरी। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि किसी माल का एक तिहाई भाग पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, पच्चीस परसेंट भाग बीस परसेंट लाभ पर बेचा जाता है और शेष भाग बीस परसेंट हानि पर बेचा जाता है। यदि पूरे लेन देन की प्रोसेस में कुल तेरह एक सौ अड़तीस पॉइंट फाइव जीरो रुपया का लाभ होता है तो माल का तो माल का मूल्य बताइए। क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, कहता है कि किसी किसी माल का एक तिहाई भाग पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पर बेचता है। किसी माल का एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब आपको पता होगा कि एक तिहाई का मतलब होती है एक बटा तीन होती है। कितना होती है? एक बटा तीन। एक बटा तीन भाग को वो क्या करता है, एक तिहाई पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पर बेच देता है। फिर कहता है पच्चीस परसेंट भाग को बीस परसेंट के लाभ पर बेच देता है। पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू आपको पता होगा कि एक बटा चार होती है। अब इनसे कटने वाली कोई एक ऐसी संख्या ले लीजिए जो इन दोनों से कटती हो, यानी कि चार तिया के बारह, एक सौ बीस ले लेते हैं।
माल जो आपका है वो 120 है, लेकिन वो कहता है कि एक बटा तीन भाग को वो 15% के लाभ पर बेचता है। अगर इसको 15% के लाभ पर बेचेगा तो आपका हो जाएगा 120, तो यानी कि आपका 120 और गुने में आपका हो जाएगा एक बटा के तीन, यानी कि तीन चौके बारह, यानी कि आपका हो जाएगा ये 40 हो जाएगा। फिर एक बटा चार और आपका जो है वो 120 है, तो यानी कि चार तिया के बारह, यानी कि आपका 30 हो जाएगा। लेकिन वो कहता है कि इस माल को इस माल को वो 15% के प्रॉफिट पर बेचता है। अच्छा आप बताइए 15% इसको कैसे निकालेंगे? आप एक दशमलव यहाँ से बैठा दिया तो 10% निकल जाएगा, और इसको दो से भागा दे दीजिएगा तो वो 5% निकल जाएगा, यानी कि चार और दो छः रुपया इसको प्रॉफिट पर बेच दिया, यानी कि हमारे पास 46 हो जाएगा। इसका जो है वो कहता है कि 20% के लाभ पर बेच दिया। अगर 20% निकालना है तो 10% मतलब 3 रुपया हो जाएगा, 20% मतलब तीन दूनी के छः हो जाएगा, यानी कि 6 रुपया की इसको प्रॉफिट पर बेच दिया, यानी कि हमारे पास 36 हो जाएगा। अब इतना तो हमारे पास हो गया, टोटल हो गया आपका, इतना प्रॉफिट, इतना प्रॉफिट पर उसको बेच दिया, इतना प्रॉफिट पर उसको बेच दिया। अच्छा उसके बाद जो आपका होगा देखिएगा, फिर कहता है कि लाभ पर बेच दिया और शेष भाग को 20% के हानि पर बेच दिया। शेष आपका जो है 20% हो गया ना, शेष आपको 20% के प्रॉफिट पर बेच। अच्छा शेष कितना बचा, चार और तीन सात, यानी कि सत्तर और सत्तर और आपका पचास, शेष जो बचा आपका 50 बचा। और 50 को कहता है कि वो 20% हानि पर बेच दिया। 20% हानि का मतलब 10% 5, यानी कि आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा जाकर के पाँच दूनी के 10% के वो हानि पर बेच दिया। अच्छा यहाँ से आप निकाल लीजिए विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य, यहाँ से आपका जो है वो निकल जाएगा, यानी कि वो 40 में बेचा था ना, 40 में बेचा था। क्रय मूल्य उसका जो था वो चार और तीन सात और सात और पाँच बारह, यानी कि उसका जो खरीदा था वो एक सौ बीस रुपया ने खरीदा था, लेकिन बेचा कितना में, बेचा तो इतने में ना, तो आप कहेंगे चार छियालीस और छियालीस और छियालीस और छः आपका हो जाएगा बावन, और बावन और तीस आपका हो जाएगा बिरासी, और बिरासी और चालीस, बिरासी और चालीस आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ बाईस हो जाएगा। अच्छा वो प्रॉफिट कितना लिया, आप कहें कि वो दो प्रॉफिट लिया, कितना लिया दो, लेकिन वो कहता है कि, कि पूरे लेन देन की प्रोसेस में एक सौ अड़तीस पॉइंट पचास रुपया होता है। कितना होता है, एक सौ अड़तीस पॉइंट पाँच जीरो होती है। अब यहाँ से निकाल लेते हैं तो आप कहेंगे कि तीन तीन चौके बारह और फिर तीन सॉरी ती, दो, दो चौके बारह और दो चौके बारह और फिर आपका उतरा अगर के एक यानी कि दो नवा अठारह, तीन दो छ दो छः का दो छः का बारह, दो छः का बारह और एक दो नवा अठारह, फिर दशमलव, फिर आपका दो दूनी के चार, दो दूनी के चार, एक उतरा, फिर दो पचे के दस, यानी कि आपका जो आया वो छः नौ दो पाँच आया, दशमलव यहाँ पे है। पूरे लेन देन में इतने की वो उसको प्रॉफिट होती है। तो कहता है कि तो मूल तो माल का मूल्य बताइए, माल का मूल्य, माल आपका कितना है, आपका एक सौ बीस है तो एक सौ बीस से इसको गुना करते हैं, आंसर आता है बारह पचे के साठ के जीरो बाकी, बारह पचे साठ के जीरो बाकी हाथ में छः और बारह दूनी के चौबीस और छः तीस के जीरो बाकी हाथ में तीन, बाकी हाथ में तीन और बारनवा अठहत्तर से और एक सौ एक सौ आठ और तीन आपका हो जाएगा एक सौ ग्यारह के एक बाकी हाथ में ग्यारह और बारह छक बारह पैंसठ बारह छक्का बहत्तर, बारह छक्का बहत्तर और बहत्तर एक तिहत्तर और तिहत्तर और तीन आपका हो जाएगा जा करके दस आपका हो जाएगा तिरासी, यानी कि आठ सौ इकतीस आपका हो जाएगा। दशमलव आपका जो हो जाएगा वो तीन अंक के बाद हो जाएगा, नहीं दो अंक के बाद होगा, सॉरी दो अंक के बाद होगा ना, दो अंक के बाद हो जाएगा, यानी कि आठ हजार तीन सौ दस आपका हो जाएगा करेक्ट उत्तर। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि यदि आठ ए पाँच एक चार छः बी कॉमा अट्ठासी से विभाज्य है तो बी माइनस ए का मान बताइए। अट्ठासी का मतलब हमारे पास होती है, अट्ठासी का मतलब क्या होती है, अट्ठासी का मतलब होती है ग्यारह गुने आठ होती है। क्वेश्चन था आपको पता होगा, क्वेश्चन जो था आपका क्या था, जैसे कि मैंने आपको पढ़ाई दिया कि क्वेश्चन जो था आपका कितना था, आठ ए था, कितना आठ ए और आपका जो है वो ए कॉमन हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा जाकर के चार छः बी हो जाएगा, चार छः बी है। ये क्या था अट्ठासी से विभाज्य, अट्ठासी से विभाज्य का मतलब है कि आपका जो है वो संख्या ग्यारह से विभाज्य और आपका आठ से विभाज्य। आठ से विभाज्यता का नियम आपको पता होगा कि लास्ट के तीन संख्या हमारे पास कटनी चाहिए। अच्छा, लास्ट के तीन संख्या हमारे पास अगर कटना चाहिए और ये जो आपका दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपका चार छः बी दिया हुआ है। एक बार क्वेश्चन मिला लीजिएगा, आपका आठ ए इक्यावन है, आठ ए इक्यावन है, आठ ए इक्यावन है, उसके बाद में चार छः बी है, कितना है चार छः बी है।
लास्ट के तीन संख्या हमारे पास कटना चाहिए, कितना है, चार छः बी है। अब आठ से कटने के लिए आठ पचे के चालीस, यानी कि इस पर और फिर आपका आठ पचे के चालीस, आठ छः का अड़तालीस, यहाँ पे क्या रख दें, आठ सत्ते के छप्पन, अठी अठी के चौंसठ, यानी कि बी बराबर आपका जो आ गया वो आपका आ गया चार आ गया। अब हमारे पास जो संख्या बन गया वो आठ बन गया, उसके बाद में ए बन गया, उसके बाद में पाँच एक चार छः चार बन गया। ग्यारह से विभाज्यता का नियम आपको पता होगा कि ग्यारह से विभाज्यता का नियम का मतलब होती है कि उन दोनों के बीच की संख्या के अंतर जो उन मतलब उसका जो जैसे इवन इवन स्थान पर जो आपका संख्या है और आपका ऑड स्थान पर जो संख्या है, इवन संख्या पर और आपका ऑड संख्या पर जो है, उन दोनों का अंतर अगर ग्यारह से कटता है तो ग्यारह से कट जाता है। आठ और पाँच तेरह और तेरह तेरह चार सत्रह और सत्रह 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 चार आपका कितना हो जाएगा, आपका इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस में से आप घटा दीजिए ए एक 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 और छः और एक सात, यानी कि ए प्लस में आपका सात हो जाएगा। अब इसमें से क्या घटा दे कि आपका जो है वो ग्यारह आ जाएगा। तो देखिएगा सात, अगर सात घटाइएगा तो कितना आ जाएगा, सात घटाइएगा तो आपका आ जाएगा जाकर के चौदह आपका आ जाएगा, नहीं चौदह आ जाएगा। तो चौदह में आप तीन घटा दीजिए, यानी कि ए बराबर आपका सात तीन दस, यानी कि ए बराबर आप तीन रख लीजिए और प्लस में आपका सात रख लीजिए और आपका जो है वो इक्कीस घटा दीजिए, तो इक्कीस आपका हो जाएगा जाकर के सात और तीन दस बराबर में आपका ग्यारह, तो यानी कि आपका जो आ जाएगा जाकर के इक्कीस में से अगर दस घटाइएगा तो कितना आ जाएगा, आप कहेंगे ग्यारह आ जाएगा और ग्यारह ये भी आ जाएगा, यानी कि दोनों आ जाएगा। यानी कि हमारे पास जो ए का मान और बी का मान मौजूद है। ए का मान कितना निकाले तो ए का मान हम आप निकाले आपका तीन निकाले और बी का मान तो शुरू में ही हम लोग निकाले थे चार निकाले। तो वो पूछता है कि बी माइनस ए बताइए, बी माइनस ए बताइए। तो बी माइनस ए बी कितना हमारे पास चार है और ए ए का मान कितना है आप कहेंगे तीन है। तो यहाँ से चार में से तीन गए तो कितना बचेगा, आप कहेंगे एक बचेगा। तो एक इज द करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि x प्लस चार कॉमा एक्स प्लस बारह फिर x माइनस एक और x प्लस पाँच समानुपाती है तो x और x माइनस सात के बीच मध्य अनुपाती बताइए। जैसा कि मध्य अनुपाती का मतलब आपको पता होगा, मध्य अनुपाती का मतलब आपका होती है रूट आपका होती है ए और वी होती है। अभी इस फॉर्मेट में लाने के लिए हमें कुछ कुछ कैलकुलेशन करना पड़ेगा। आपका जो है वो x प्लस में आपका चार है, बटा में आपका दिया हुआ x प्लस में बारह दिया हुआ, x प्लस में आपका बारह दिया हुआ। फिर हमारे पास दिया हुआ समानुपाती बोल रहा है, तो इसका मतलब है कि x माइनस में आपका वन हो जाएगा, x माइनस में आपका वन हो जाएगा और बटे में आपका हो जाएगा x प्लस में आपका हो जाएगा पाँच हो जाएगा, x प्लस में आपका पाँच हो जाएगा। तो इसको हम पहले तो कैलकुलेशन करते हैं तो क्या हमारे पास हो जाएगा, यानी कि एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा जाकर के एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस में आपका हो जाएगा जाकर के एक्स स्क्वायर, फिर आपका हो जाएगा जाकर के पाँच एक्स प्लस में आपका हो जाएगा जाकर के चार एक्स प्लस में आपका हो जाएगा जाकर के पाँच चौके बीस बराबर आपका हो जाएगा जाकर के इधर गुना करेंगे तो आपका एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा जाकर के बारह एक्स हो जाएगा, फिर यहाँ से गुना करेंगे तो माइनस के एक्स हो जाएगा, माइनस के एक्स होगा, फिर आपका हो जाएगा जाकर के माइनस के बारह, माइनस के बारह होगा ना, माइनस के एक्स हो जाएगा, फिर आप माइनस का एक्स और फिर प्लस का माइनस का बारह, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, पाँच एक्स प्लस में आपका चार एक्स, ये प्लस है ना तो ये आपका प्लस, हाँ ये प्लस है तो प्लस में आपका माइनस बारह एक्स हो जाएगा, फिर इधर माइनस है तो इधर आपका प्लस एक्स हो जाएगा, फिर इधर जाएंगे तो आपका हो जाएगा जाकर के माइनस के बारह होगा ना, माइनस के बारह हो जाएगा, फिर इधर आ जाएगा तो आपका हो जाएगा जाकर के माइनस के बारह और इधर जाएगा तो आपका माइनस के बीस हो जाएगा, फिर आओ तो कोई नहीं होगा। अच्छा यहाँ देखते हैं तो फिर आपका हो जाएगा जब पाँच चार नौ और नौ, पाँच चार नौ और नौ और एक दस, दस में से बारह जाएगा तो कितना बचेगा माइनस के दो, बराबर में आपका हो जाएगा माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, माइनस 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 से रहेगा, और बीस और दो बाईस और दस आपका बत्तीस, यानी कि माइनस और माइनस यहाँ से ख़त्म, और आपका सोलह दूनी के बत्तीस, यानी कि एक्स बराबर हमारे पास सोलह आ गया। लेकिन वो कहता है कि आपका जो है वो एक्स और एक्स माइनस सात के बीच मध्यानुपाती बताइए, यानी कि यानी कि एक्स तो है तो एक्स हमारे पास कितना है सोलह है, फिर कहता है कि सोलह में से माइनस सात कर दिए तो कितना बचेगा, आप कहेंगे नौ बचेगा, यानी कि सोलह और आपका जो है वो नौ का मध्य अनुपाती पूछ रहा, तो यानी कि आपका हो जाएगा जाकर के सोलह में एक सौ चौवालीस और फिर आपका हो यहाँ से निकल जाएगा तो कितना आ जाएगा, आप कहेंगे बारह हो जाएगा, बारह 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 एक सौ चौवालीस से होता है बारह, करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि किसी वस्तु का अंकित मूल्य सात सौ चालीस रुपया है, किसी वस्तु का अंकित मूल्य सात सौ चालीस रुपया है, लगातार पंद्रह परसेंट और आपका जो है वो एक्स परसेंट छूट के बाद यह इतना परसेंट रुपया बेच दी गई, तो एक्स का मान बताइए। क्वेश्चन जैसा कि आपने पढ़ा कि एक वस्तु का आपको सात सौ चालीस रुपया में वो एक सौ उसका अंकित मूल्य है वो सात सौ सात सौ चालीस रुपया है। कितना है? सात सौ चालीस रुपया है। अब वो कहता है कि लगातार पंद्रह परसेंट और एक्स परसेंट के छूट के बाद यह इतना रुपये ने बेच दी जाती है। पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू अगर आप देखते हैं तो पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू आपके पास कितना होती है? पंद्रह परसेंट का मतलब होता है कि पाँच का परसेंट आपका होती है एक बटा बीस, यानी कि पाँच दिया के पंद्रह, यानी कि तीन बटा बीस। तीन बटा बीस का मतलब होती है कि वो तीन रुपया वो छूट दिया, बीस रुपया में से तीन रुपया वो छूट दिया, तो बेचा कितना में? आप कहें कि वो सत्रह रुपया में, सत्रह बटा में बीस में बेचा। फिर एक्स परसेंट एक्स परसेंट के छूट के बाद एक्स परसेंट और वो छोड़ दिया, तो यानी कि वो सौ माइनस में आपका दिया, सौ माइनस में एक्स दिया, बटा में आपका कितना होगा तो सौ होगा, बराबर में वो कितने पर बेच रहा है जो बोल रहा है, यानी कि आपका बेच रहा है वो कितना एक छः छः पॉइंट में आपका हो जाएगा दस हो जाएगा। ठीक है जी। अब देखिए इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, बड़ा लंबा प्रोसेस होगा लगता है कि ई सुना से ई सुना तो कटेगा और दो से दो भी कटेगा, तो आपका हो जाएगा जाकर के दो तिहाई के छः और दो सत्ते के चौदह, यानी कि आपका होगा सैंतीस गुने में आपका जो हो जाएगा वो आपका सत्रह हो जाएगा, और सौ उधर चल जाएगा तो आपका बचेगा जाकर के यहाँ पे गुने में बचेगा जाकर के सौ माइनस में आपका एक्स बराबर में आपका हो जाएगा जाकर के पाँच छः छः एक जीरो जीरो जीरो, दशमलव दो अंक के बाद देते हैं तो यहाँ जीरो लग दशमलव हो जाएगा। अब देखिए ये तो ऐसा ही रहेगा। अब यहाँ से काटने की कोशिश करते हैं तो सत्रह कहाँ सत्रह से इसको काटते हैं तो आपका हो जाएगा सत्रह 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 चौंतीस सतरतिया के इक्यावन, और फिर छः पाँच उतरेगा तो आपका सतरतिया के इक्यावन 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 होगा तो फिर पाँच उतरेगा, फिर सतरतिया के इक्यावन, इतना हो जाएगा। अब तो कट ही नहीं रहा। सात नमा तिरसठ के छः बाकी हाथ में तीन, सात नमा तिरसठ के तीन बाकी हाथ में छः, और नौ तिया के सत्ताईस और सत्ताईस और छः तैंतीस। इन नौ मरतबे में कट रहा तो नौ मरतबे में इसको काट लेते हैं, और कुछ बचा नहीं और बचा, यानी कि आपका जो बचा वो क्या हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे इसको यूटिलाइज कर देते हैं, यानी कि आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा सौ, उस सौ माइनस में आपका एक्स बराबर में आपका हो जाएगा जाकर के नब्बे, तो यानी कि अगर माइनस में एक्स इधर रहेगा तो आपका हो जाएगा जाकर के उधर जाकर माइनस में होगा, माइनस में आपका सौ और प्लस में आपका जो है वो नब्बे, तो यानी घाट के कितना आएगा, तो आप कहें कि माइनस एक्स बराबर आपका आ जाएगा जाकर के माइनस के दस आ जाएगा, यानी कि एक्स प्लस से प्लस आपका माइनस से माइनस कट जाएगा, यानी कि एक्स बराबर आपका आ जाएगा दस आ जाएगा। और वो पूछता है एक्स का मान। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है कुछ इस तरह से, ये आपके कैलकुलेशन वाले हैं तो इसको चलिए हम लोग सुलझाते हैं क्या हमारा क्वेश्चन का आंसर होगा। क्वेश्चन जो है वो कुछ इस तरह से, जैसा कि हम देखते हैं इकतीस इकतीस दो पाँच है, कितना है इकतीस दो आपका पाँच है, भागा में आपका जो है वो कुछ बड़ी ब्रैकेट है, फिर एक सौ अड़सठ भागा में आपका तीन बटे में आपका सात, उसके बाद में का है, उसके बाद में आपका जो है वो अट्ठाईस है, प्लस आपका जो है वो तैंतीस भागा में आपका जो हो जाएगा वो पाँच बटे में आपका हो जाएगा दो, उसके बाद में ऐसे कुछ इस तरह से बंद है, फिर आपका जो है वो आपका सात है, उसके बाद में आपका जो है वो तीन है, उसके बाद में आपका जो है वो पाँच है, है और उसके बाद में माइनस में आपका तीन दो पाँच है, कितना है तीन दो आपका पाँच है, उसके बाद कुछ इस तरह से बड़ी ब्रैकेट है। चलिए इसको हम लोग सुलझाने की कोशिश करते हैं। इकतीस पचे पचपनवा से और एक सौ पचपन और दो आपका हो जाएगा एक सौ संतावन बटे में आपका हो जाएगा पाँच, भागा यहाँ पे रहेगा बड़ी ब्रैकेट रहेगा, फिर एक सौ अड़सठ ही तो रहेगा ही रहेगा, और आपका जो है गुना में जैसे आपका सच्चौ के अट्ठाईस आपका हो जाएगा, यानी कि आपका चार तिया के बारह, यानी कि आपका हो जाएगा जाकर के बारह ऊपर में जाएगा तो बारह आपका नीचे में आ जाएगा, और फिर आपका प्लस हो जाएगा फिर तैंतीस, और तैंतीस आपका कितना हो जाएगा, यानी कि आपका ये जो हो जाएगा अब आपका हो जाएगा जाकर के तैंतीस गुने में आपका हो जाएगा जाकर के दो बटे आपका पाँच हो जाएगा, कुछ इस तरह से। फिर प्लस में यहाँ पे दे देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा जाकर के सात पचे के पैंतीस और तीन अड़तीस बटे में आपका हो जाएगा जाकर के पाँच, माइनस में आपका पाँच दिया एक पंद्रह और दो सत्रह बटे में आपका हो जाएगा जाकर के पाँच। फिर यहाँ से सुलझाते हैं तो आपका हो जाएगा जाकर के एक पाँच सात बटे में आपका पाँच भागा में आपका हो जाएगा जाकर के बारह इकाई बारह और बारह को बारह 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 इकाई बारह और बारह को बारह चौबारह छः बारह चौक अड़तालीस, यानी कि हमारे पास आ जाएगा चौदह और प्लस में हमारे पास आ जाएगा जाकर के तैंतीस दूनी के छियासठ और बटे में आपका पाँच प्लस में आपका हो जाएगा पाँच पाँच का एलसीएम पाँच, तो यानी कि आपका हो जाएगा अड़तीस में से सात जाएगा तो सत्रह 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 दूनी के चौंतीस, यानी कि सत्रह और चार आपका इक्कीस।
यहाँ से बंद हो जाएगा, यहाँ से बंद हो जाएगा आपका, फिर यहाँ से अंदर अंदर जोड़ेंगे तो आपका चौदह पच्चे के सत्तर, चौदह पच्चे के कितना हो जाएगा तो आपका यहाँ चौदह पच्चे के आपका सत्तर हो जाएगा। और उसके बाद में प्लस आपका छियासठ और प्लस में आपका इक्कीस और बटे में आपका पाँच हो जाएगा। फिर यहाँ से अगर सुलझाते हैं तो कितना आ जाएगा आपका एक सौ संतावन तो पहले से होगा ही होगा, बटा में आपका पाँच तो होगा ही होगा, लेकिन यहाँ जो है सत्तर और सत्तर सत्तर जो छिहत्तर और छिहत्तर और छिहत्तर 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 और आपका साठ हो जाएगा जाकर के एक सौ छत्तीस, एक सौ एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस और बीस आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ संतावन, एक सौ संतावन और बटा में आपका हो जाएगा पाँच। ये गुना है, भागा है तो गुना में जाएगा तो इसका जो साइन है वो उलट जाएगा, मतलब कि इसका जो अन डिजिट है वो उलट जाएगा, यानी कि ये वाला नीचे आएगा और ये चल जाएगा ऊपर, यानी कि एक सौ सॉरी एक सौ नहीं पाँच बटा में आपका हो जाएगा कितना, आप कहेंगे एक पाँच सात आ गया। यहाँ से यहाँ कैंसिल, यहाँ से यहाँ कैंसिल, आपका आंसर जो है वो एक करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि ए बी तथा सी की गति का अनुपात क्रमशः दो तीन छः है। समान दूरी समान समान दूरी तय करने के करने के लिए क्रमशः ए बी तथा सी द्वारा दिए गए समय का अनुपात क्या होगा। यहाँ दिया हुआ है ए बी तथा सी के गति का अनुपात, ए दिया हुआ है आपका, ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है और सी के गति का अनुपात दिया हुआ है, दो लिया हुआ है, तीन दिया हुआ और छः दिया हुआ है। यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ ये गति है आपका, गति मतलब होती है आपका स्पीड होती है, यानी कि आपका गति होती है, यानी कि आपका चाल होती है, सॉरी चाल होती है। आपको पता होगा कि चाल जो आपका चाल का अपोजिट जो होती है, मतलब अच्छा चाल बराबर आपका होती है, पता है चाल का जो होती है, चाल का रेसिप्रोकल जो होती है वो एक बटा के मतलब आपका अपोजिट होता है, आपका क्या होता है समय होता है। तो यानी कि समय पूछता है कुछ ये समान दूरी तय करने के लिए क्रमशः ए बी तथा सी द्वारा दिए गए समय का अनुपात, समय का अनुपात यानी कि समय अगर आप लीजिएगा समय तो कितना हमारे पास आ जाएगा, तो समय आप लीजिएगा तो कितना आ जाएगा एक बटा यानी कि आपका आ जाएगा जा करके, यानी कि सबका इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए तो आपका आएगा छः आएगा, छः आएगा तो यानी कि दो तिया के छः आपका दो तिया के छः आएगा, यानी कि आपका जो आएगा वो कितना आएगा दो तिया के छः, इसका एलसीएम आएगा छः आएगा, यानी कि दो तिया के छः तीन आएगा, तीन दूनी के छः दो आएगा, छः एकम छः, यानी कि तीन अनुपात दो अनुपात एक आ जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कोई आदमी दस परसेंट दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए पैसा उधार लेता है और दस सौ नवासी रुपया की दो बराबर वार्षिक किस्तों के किस्तों में वापस भुगतान करता है।
यदि ब्याज की गणना वार्षिक रूप में होती है, यदि ब्याज की गणना वार्षिक रूप में होती है तो उधार ली गई राशि ज्ञात कीजिए। जैसा कि आपने क्वेश्चन देखा, वो कहता है कोई आदमी 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्षों के लिए वो पैसा उधार लेता है। 10% अगर लेगा, 10% अगर किसी के यहाँ से कोई पैसा लेगा तो वो 10 रुपया के जगह पे दस दस रुपया तो देगा ही देगा, लेकिन 10 रुपया के जगह पे आपका 10 रुपया अगर लेगा वो तो 11 रुपया उसको पे करेगा। और चक्रवृद्धि ब्याज जो होती है वो जब जब उसका जो प्रिंसिपल जो होती है वो आपका इंटरेस्ट में ऐड हो, प्रिंसिपल जो होती है वो इंटरेस्ट जो ऐड हो जाती है तब होती है। तो पहला बरस के पहला बरस अगर अच्छा पहला बरस जो आपका चक्रवृद्धि ब्याज लगा होगा तो आपको पता होगा कि पहला बार पहला बार जो पैसा दिया होगा वो तो सिंपल इंटरेस्ट लगा होगा, तो यानी कि 10 रुपये के 11 रुपये देगा। और दूसरा साल जो लगा होगा वो उसमें जोड़ कर लगता है, तो जोड़ कर लगता है यानी कि उसका स्क्वायर होता है, यानी कि 10 का स्क्वायर आपका 100 हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा 121 हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन कहता है कि आपका दो बराबर वार्षिक किस्तों में वापस भुगतान करता है। वो कहता है कि किस्त जो देता है वो बराबर देता है, तो किस्त बराबर करने के लिए हम ऊपर नीचे गुना कर देते हैं, यानी कि 11 से इसको गुना करते हैं तो 11 से हमारे पास इसका गुना होता है। उधार ली गई इसके पास पेमेंट जो होती है वो मूल होती है, वो इधर होती है और दिया जाता है बाद में मूलधन के बाद आपका उसका चक्रवृद्धि ब्याज जितना होता है वो दिया जाता है, वो इधर आपका होती है। मूलधन आपका हो जाता है जाकर के ग्यारह दहों को एक सौ दस हो जाएगा और आपका 100 हो जाएगा, यानी कि उधार जो पैसा लिया है वो लिया है 210 रुपया लिया है। और ग्यारह ग्यारह इक्कीस से, यानी कि ग्यारह ग्यारह इक्कीस से, तो ये आपका हो जाएगा जाकर के एक एक दो सौ, यानी कि दो सौ और बारह बारह दूनी के चौबीस, बारह दूनी के चौबीस, बारह बारह दूनी के चौबीस, चौबीस यानी कि आपका हो जाएगा 242 रुपया वो वापस देगा, मतलब उसका सी आई हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन कहता है कि लिया गया पैसा उधार लेता और इतना रुपया की दो बराबर वार्षिक किस्तों में वापस भुगतान करता। उसका जो बराबर किस्त जो है ना वो कहता है कि दस सौ नवासी है, किस्त जो है वो दस सौ नवासी। यहाँ से अगर काटते हैं तो कटेगा नहीं कटेगा। अगर दस सौ नवासी को अगर हम काटते हैं एक दो एक से, तो लास्ट में तो आपका नब्बे होगा। बरनमा ठोतल से यानी कि निन्यानवे का हो, नौ से अगर काटते हैं यहाँ पे देखते हैं तो आपका कितना एक दो एक और नौ से गुना करेंगे तो नौ एक नौ और नौ दूनी अठारह काटवा के में एक नौ और एक दस, ओ तरीके नौ मरतबे में ये कट जा रहा है, तो यानी कि एक बराबर आपका जो आ गया वो कितना आ गया, एक बराबर आपका जो आया वो नौ आया, कितना आया नौ आया। तो कहता है कि उधार ली गई एक बराबर नौ, तो आप कहेंगे कि दो सौ दो सौ दस बराबर कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे दो सौ दस से गुना कर देंगे तो नौ एक आए नौ और नौ दूनी के अट्ठारह, यानी कि आपका जो हो जाएगा वो आपका आपका अठारह सौ नब्बे हो जाएगा करेक्ट उत्तर। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि अठारह बटा पाँच, छः बटा पाँच और अठारह बटा एक सौ पच्चीस का लसा ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन आपका जो है वो कहता है क्वेश्चन नंबर कितना था आपका, क्वेश्चन नंबर आपका जो पहुंच गया अब आपका बारह पहुंच गया। कहता है कि एक बटा, जैसे कि क्वेश्चन आपने देखा एक बटा अठारह का पाँच है और आपका छः बटा के आपका पाँच है और आपका जो है वो कितना है तो आप कहेंगे एक सौ अठारह बटे में आपका एक सौ पच्चीस है। आपको पता हुआ कि जब एलसीएम किसी चीज़ का दिया हुआ होता है तो हम इसका एलसीएम निकालते हैं। अठारह छः अठारह का एलसीएम आपको हो जाएगा वो अठारह ही हो जाएगा और इसका एचसीएफ जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, यानी कि पाँच तिहाई के कितना हो जाएगा, पाँच तिहाई के पंद्रह हो जाएगा और ऊपर से उतरेगा तीन यानी कि जीरो उतरेगा तो यानी कि पाँच छः का तीस यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि संख्या बी संख्या ए से सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट कम है जबकि संख्या सी संख्या बी से बाईस पॉइंट पाँच परसेंट अधिक है। यदि सी का मान अस्सी पचासी दिया गया है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टिपिकल है। संख्या बी, संख्या बी अब पहले तो ए मान लेते हैं और उसके बाद बी है और उसके बाद सी है। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा टिपिकल है। संख्या ए से संख्या बी संख्या ए से सत्रह परसेंट पाँच है। अच्छा मान लेते हैं कि संख्या आपका जो है वो ये आपका सौ है। कहता है कि बी, कहता है कि बी जो है ना, कहता है बी संख्या ए से इतना परसेंट कम है। अच्छा अठारह अगर घटाएंगे इसमें तो दस घटाएंगे तो कितना आएगा नब्बे, और नब्बे में से अगर आठ घटाएंगे तो आपका आ जाएगा बिरासी, यानी कि बिरासी पॉइंट कितना आ जाएगा बिरासी पॉइंट पाँच हो जाएगा। फिर कहता है जबकि संख्या सी, जबकि संख्या कहता है कि जबकि संख्या सी, संख्या सी जो है ना वो संख्या बी से बाईस पॉइंट पाँच परसेंट अधिक है, बाईस पॉइंट पाँच अधिक है, बाईस पॉइंट पाँच अधिक है ना। संख्या बी जो है ना, संख्या संख्या बी, संख्या सी जो है ना बी से बी से बाईस पॉइंट पाँच परसेंट अधिक है। अच्छा बी जो है वो आपका है कितना, आप कहेंगे बिरासी पॉइंट पाँच है और इसको से इतना अधिक है कि मतलब आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ के बाईस दशमलव आपका पाँच और बटे में आपका हो जाएगा जाकर के सौ, इतना अधिक है।
तो कहता है कि और सी बराबर आपका दिया हुआ इतना दिया हुआ है, अरे यार तो हम्म, तो एक काम करते हैं, सी को मानो को बराबर करते हैं, तो आप कहेंगे बेरासी पॉइंट पाँच और गुने में आपका जो है वो एक सौ बाईस अब बटा पाँच और गुने में आपका जो है वो सौ है, बराबर में आपका हो जाएगा जाकर के अस्सी पचासी है, अस्सी पचासी है। अब कैसे निकलेगा ये? तो कहता है कि ए का मान बताइए, तो ए का मान है तो सौ, अच्छा ए का मान सौ है, तो जितना आएगा उसको मैं ए से गुना कर देंगे। तो आप कहेंगे कि ये आपका हो जाएगा जाकर के ए का मान बताइए, ए का मान पूछ रहा है ना, तो ए का मान हमको कैसे निकलेगा, इतना बराबर है तो निकलना मुश्किल है यार। तो इसको क्या करते हैं, ए का मान पूछ रहा है तो एक बराबर इतना, यानी कि ए का मान पूछ रहा था, इसको सौ से गुना करते इधर की इधर करेंगे यार, पता ही नहीं चल रहा। तो ए का मान ज्ञात करें, तो ए का मान आपका सौ से इधर गुना कर देते हैं क्या, तो आपका हो जाएगा जाकर के बेरासी पॉइंट पाँच गुने में आपका हो जाएगा जाकर के बाईस पॉइंट पाँच बराबर में आपका हो जाएगा जाकर के अस्सी पचासी गुने में आपका सौ और गुने में आपका जो हो जाएगा वो सौ हो जाएगा। यहाँ से अगर एक बराबर अगर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, आप कहेंगे अस्सी पचासी और गुने में आपका हो जाएगा सौ और फिर गुना में आपका हो जाएगा सौ और बाटा में आपका हो जाएगा जाकर के बेरासी दशमलव पाँच और गुने में आपका हो जाएगा जाकर के एक सौ बाईस दशमलव में पाँच और गुने में आपका फिर गुने में आपका हो जाएगा जाकर के सौ। अब यहाँ से काटते हैं तो पच्चीस से कम करते काटते हैं तो पच्चीस चौके सौ और पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पच्चे पच्चीस से पच्चीस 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 नमा दो पच्चीस चार पर नौ आए। ठीक है जी, तो आप कहेंगे ठीक है। फिर पच्चीस से काटते हैं तो कटेगा ही, पच्चीस दूनी पच्चीस पचहत्तर और हाँ कटेगा, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस तिया के पच्चीस तिया के पचहत्तर और पच्चीस तिया के पचहत्तर, तीन हो गया।
फिर ग्यारह से कटेगा, ग्यारह तिया के तैंतीस और ग्यारह सते के सतहत्तर और ग्यारह तिया के तैंतीस और ग्यारह पचे के पचपन। फिर सात तीन दस पाँच पंद्रह, तीन से ही कटेगा तो आपका तीन दूनी के छः और तीन चौके बारह और तीन पचे के पंद्रह। फिर गुना करते हैं तो सात सात उनचास और फिर सात तिया के इक्कीस, इक्कीस और सात पचे के पैंतीस, फिर सात पचे के पैंतीस, यानी कि पाँच चौके बीस और बीस का बीस, बीस जड़ बीस साठ, बीस चौके अस्सी, अस्सी पर एक दो शून्य, यानी कि आपका जो है वो आठ सौ आठ हज़ार इज द करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि किसी पुस्तक की बारह प्रतियों को आठ सौ रुपया में बेचने से तीन प्रतियों के लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ, पुस्तक की एक प्रति का लागत मूल्य कितनी है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, कहता है कह, जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन दिखाया है, किसी वस्तु का बारह प्रतियों को आठ सौ रुपया में बेचने से तीन प्रतियां की लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ है। यानी कि जब बारह प्रतियों को जो बेचा है बेचा है तो कहता है कि बारह प्रतियों को आठ सौ रुपये में बेचने से आठ सौ रुपये में बेचने से तीन प्रतियां के लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ है। इन बारह इसको बेचा है, बारह प्रति बारह उसका जो सीपी है, और फिर कहता है कि तीन जो लाभ होती है, क्या होती है, तीन जो प्रतियां होती है वो लाभ होती है इन दोनों को बेचने से, और बेचने से लाभ आपका कितना हुआ, आपका लाभ जो होती है वो इतना होती है लाभ। अच्छा, अठारह सौ रुपये में बेचने से लाभ आपका जो पता है कि आपका एसपी जो होती है, एसपी होती है वो आपका होती है सीपी और प्लस में आपका होती है प्रॉफिट होती है, पता है आपको सीपी होती है और प्लस में एसपी होती है, ये आपका होती है एसपी होती है। तो यानी कि बारह और तीन आपका हो जाएगा पंद्रह सीपी हो जाएगा, बराबर में आपका हो जाएगा जाकर के अठारह सौ, यानी कि पंद्रह का पंद्रह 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 दूनी पंद्रह का पंद्रह और तीन पंद्रह दूनी के तीस, यानी कि एक सौ बीस आपका आ जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि इकतीस पर पावर सैंतालीस प्लस में आपका तैतालीस पर पावर सैंतालीस को सैंतीस से विभाजित किया जाए तो शेष कितना होगा। क्वेश्चन जैसे कि आपने देखा कि आपका इकतीस पर पावर आपका कितना है, इकतीस पर पावर आपका सैंतालीस है और आपका प्लस में आपका जो है वो तैंतालीस पर पावर आपका जो है वो आपका सैंतालीस है, को कहता है कि सैंतीस से विभाजित किया जाता है। आपको पता है जब पावर सेम रहती है तो ये जो है वो दोनों मान आपस में जुड़ जाती है, ये दोनों जो है वो जुड़ जाती है, यानी कि इकतीस और तीन आपका हो जाएगा चौंतीस और चौंतीस और चौंतीस और चालीस आपका हो जाएगा जाकर के चौहत्तर हो जाएगा।
चौहत्तर पर पावर आपका हो जाएगा इतना। कहता है कि सैंतीस से ये विभाजित है, ठीक है जी। सात दूनी के चौदह चार बाकी एक और तीन दूनी के छः और एक सात, यानी कि रिमाइंडर जो आपका बचेगा वो कितना बचेगा, तो आप कहेंगे कि रिमाइंडर जो आपका बचेगा, रिमाइंडर जो बचेगा वो आपका जीरो बचेगा। एक आदमी धारा के दिशा में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और धारा के विपरीत दिशा में ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चलाता है। क्रमशः शांत जल में नाव की चाल और धारा की चाल ज्ञात कीजिए। अपने दोनों उत्तर किलोमीटर प्रति घंटा में दीजिएगा। जैसा कि क्वेश्चन में बोल रहा है कि आपका जो क्वेश्चन कितना है, आपका क्वेश्चन जो आपका है वो सोलह है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक आदमी की एक आदमी की धारा की दिशा में, धारा की दिशा का मतलब क्या होती है, धारा की दिशा का मतलब आपका जो होती है, धारा की दिशा का मतलब होती है बी, धारा की दिशा, धारा की दिशा का मतलब होती है बी प्लस में, ओ सॉरी, बी प्लस में आपका डब्लू, तो बी प्लस में डब्लू आपका होती है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ। उसके बाद में धारा के विपरीत दिशा में ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा, धारा के विपरीत दिशा में आपका जो है वो ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ। फिर पूछता है कि तो क्रमशः शांत जल में नाव की चाल और धारा की चाल ज्ञात कीजिए। तो शांत जल में नाव की चाल, अच्छा नाव की चाल आपको पता होगा कि नाव की चाल अगर निकालने का रहेगा तो एक बार जोड़ के दो से भागा दे देंगे, यानी कि पंद्रह, पंद्रह और ग्यारह आपका कितना हो जाएगा, पंद्रह और एक सोलह और दस छब्बीस और बटा में आपका दो हो जाएगा, यानी कि तेरह दूनी के छब्बीस, तेरह आपका आ गया बी। और ये दोनों के घटा के आप दे दिए तो आपका हो जाएगा जा करके चार और बटे में आपका दो, यानी कि आपका आ जाएगा दो, यानी कि तेरह अनुपात आपका हो जाएगा दो, आपका हो जाएगा तेरह अनुपात दो हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि ए और बी किसी कार्य को क्रमशः छः दिन और आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ तीन दिन तक कार्य करते हैं। शेष कार्य शेष कार्य को सी अकेले दो दिन में पूरा करता है। बी और सी एक साथ उसी कार्य के तीन बटा चार भाग को कितने दिन में पूरा करेंगे? जैसा कि क्वेश्चन जो कह रहा है कि ए और बी किसी कार्य को छः दिन और आठ दिन में पूरा करता है। ए है और आपका बी है। ए और बी किसी कार्य को छः दिन और आपका जो है वो आठ दिन में पूरा करता है। छः और आठ की एलसीएम लेंगे तो आठ का आठ, आठ दूनी के सोलह, आठ आठ दिया के चौबीस, यानी कि छः चौक छः तिया के अठारह, छः चौक के चौबीस और आठ दिया के चौबीस। इन दिनों की पावर की क्षमता जो आपका है वो कुछ इस तरह से है। टोटल काम आपको पता होगा, टोटल काम आपका जो है वो चौबीस है।
टोटल वर्क जो आपका चौबीस है। फिर कहता है कि वे एक साथ तीन दिनों तक कार्य करता है, तीन दिन तक वो एक साथ कार्य करती है, तो यानी कि चार और तीन सात गुने में आपका तीन, यानी कि सतिया के इक्कीस काम आपका हो जाती है। कितना दिन में? आप कहेंगे कि तीन दिन में। फिर कहता है कि सी फिर कहता है शेष कार्य को सी अकेले दो दिन में पूरा करते हैं, तो शेष काम आपका कितना बचेगा? आप इसमें से चौबीस घटा दिए तो कितना बचेगा? आप कहेंगे तीन बचेगा। और फिर वो कहता है कि दो सी जो है वो दो दिन में निपटा देता है। दो दिन में निपटावे का मतलब कि एक दिन में वो डेढ़ काम कर रहा है। बी और सी एक साथ उसी कार्य को, उसी कार्य के तीन बटा चार भाग को कितने दिन में पूरा करेगा? कार्य जो है आपका चौबीस है और कहता है कि उसका तीन बटा चार भाग, तीन बटा चार का मतलब है कि छः चौके चौबीस, यानी कि छोतिया के अठारह काम उसको से पूरा करवानी है। शेष आपका जो है वो आपका कितना बचा? आप कहेंगे कि छितिया के अठारह, अठारह काम उसको से करवानी है और कितना की क्षमता से करती है? आप कहेंगे डेढ़ की क्षमता से करती है। तो कहता है कि सी सी करक बी और सी एक साथ उसी कार्य के, तो बी और सी, बी आपका कहाँ है? तो बी आपका तीन है और ये तो यानी कि तीन और एक चार, यानी कि साढ़े चार, अठारह काम है और साढ़े चार की पावर से आप करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा? <clears throat> एक शून्य बैठ जाएगा तो आपका बच जाएगा पैंतालीस दूनी के नब्बे, यानी कि पैंतालीस चौके आपका हो जाएगा, यानी कि वो चार दिन में वो पूरा के पूरा काम को निपटा देगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि जीरो पॉइंट जीरो थ्री और आपका जीरो पॉइंट टू सेवन का मध्य अनुपाती ज्ञात कीजिए। मध्य अनुपाती का आपका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था पिछले, मध्य मध्य मध्यानुपाती का मतलब आपका जो होती है वो आपका होती है अंडर रूट ए बी होती है। अंडर रूट ए बी आपका दिया हुआ है zero point zero three, zero point zero three गुने में आपका दिया हुआ जीरो पॉइंट टू सेवन दिया हुआ, अंडर रूट दिया हुआ। सताईस का सताईस, सताईस दूनी चौवन, सतैतिया के इक्यासी, सतैतिया के इक्यासी आपका हो, सत का सात, सत का सात, सताईस, सताईस का सताईस, सताईस सतैतिया के इक्यासी। और दशमलव कितने अंक के बाद आप कहेंगे कि चार अंक के बाद, तो ये आपका हो जाएगा जाकर के नौ नौ इक्यासी, नौ आपका हो जाएगा जीरो। इस तरह से कुछ हमारे पास आ रहे होंगे। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि बारह छड़े जिनमें प्रत्येक की लंबाई एक यूनिट है का प्रयोग करके एक समकोण त्रिभुज बनाया गया है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आप बताइए। क्वेश्चन जैसे कि आपने देखा कि बारह छड़े जिसमें से प्रत्येक की लंबाई जो वो एक यूनिट है का प्रयोग करके एक समकोण त्रिभुज बनाया था। समकोण त्रिभुज होती है वो आपका कुछ इस तरह से होती है, जिसका एक कोण जो होती है वो 90 डिग्री की होती है। अब कहता है कि वो जो बारह छड़े में जिनमें प्रत्येक की लंबाई जो एक यूनिट है, एक यूनिट का मतलब आपका होती है कि आपका बारह तिली है, बारह तिली को खपत कराने थे आपका चार और तीन सात और पाँच आपका बारह हो जाएगा। तो कहता है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका होती है एक बटे के दो गुने आपका होती है आधार और गुने में आपका होती है ऊंचाई होती है। एक बटा के आपका दो गुने में आधार कितना आप कहेंगे तीन है, फिर आपका कहेंगे ये चार है, तो यानी कि दो दूनी के चार यानी कि तीन दूनी के छः यूनिट स्क्वायर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि धातु के एक पाइप की लंबाई सात दशमलव पाँच छः मीटर है, इसकी बाहरी और आंतरिक त्रिज्या क्रमशः दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। यदि धातु के एक सेंटीमीटर क्यूब का वजन सात दशमलव पाँच ग्राम है तो पाइप का वजन बताइए। जैसा कि क्वेश्चन आपने देखा कहता है कि धातु के एक पाइप की लंबाई जो है वो आपका सात पाइप जो होती है वो किस तरह की होती है, पाइप जो होती है वो बिल्कुल इस तरह के एकदम बेलनाकार होती है। पाइप जो होती है वो कुछ इस तरह से होती है। धातु के पाइप की लंबाई जो है वो सात दशमलव पाँच छः, कितना है, सात दशमलव पाँच छः है, सात दशमलव पाँच छः मीटर है, सात दशमलव पाँच छः मीटर। इसकी बाहरी और आंतरिक त्रिज्या दो दशमलव पाँच और आपका एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। यदि धातु धातु के एक सेंटीमीटर का वजन सात दशमलव पाँच ग्राम है तो पाइप का वजन, पाइप का वजन होगा उसका आयतन के बराबर होगा। तो यानी कि बेलन का आयतन होता है टू पाई आर एच होती है, टू पाई आर एच होती है। यानी कि यहाँ से हम निकाल देंगे दो गुने में आपका हो जाएगा जाकर के बाईस बटे के सात और आर का मान यहाँ से घटा देंगे तो कितना हो जाएगा दो दशमलव पाँच में से पाँच घट जाएगा तो कितना बचेगा, तो आप कहेंगे कि वो बचेगा आपका एक बचेगा, गुना में आपका एक हो जाएगा और गुने में एच, एच का मान सात दशमलव कितना दिया हुआ है सात दशमलव पाँच छः हो जाएगा, सात दशमलव पाँच छः हो जाएगा। ये जो दिया हुआ सेंटीमीटर में दिया हुआ और ये मीटर में दिया हुआ, इसका मतलब है कि ये आपका गुना होगा सौ में से दो अंक के बाद बैठेगा तो यानी कि इतना ही हो जाएगा। फिर यहाँ से सात से काटेंगे तो सात पचे के पैंतीस, सात इकाई सात और फिर पाँच सत्तू अट्ठू छप्पन, यानी कि बाईस दूनी की आपका हो जाएगा जाकर के चौवालीस, बाईस दूनी के चौवालीस और एक सौ आठ, तो आपका हो जाएगा जाकर के आठ चौके बत्तीस, आठ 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 चौके बत्तीस, फिर आपका हो जाएगा चार हो जाएगा, तीन हो जाएगा, दो हो जाएगा, तो कितना दो तीन दो पाँच और चार तीन सात और आपका हो जाएगा चार, इतना आ गया। सैंतालीस पाँच दो है, इतना या इसका होता कहता है कि यदि धातु के एक सेंटीमीटर क्यूब में, या आयतन जो आता है वो सेंटीमीटर क्यूब में ही आता है, तो सात दशमलव पाँच ग्राम है और ये किलोग्राम में है, तो आंसर जो देता है किलोग्राम में देता है, तो किलोग्राम में देता है, तो आप देख लीजिए सैंतालीस और आपका पाँच दो है और सैंतालीस पाँच दो है और इसका एक सेंटीमीटर क्यूब का वजन जो है आपका इतना है, तो आपका क्या हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको तो गुना मेरे ख्याल से लगना होना चाहिए, सात सेवन पॉइंट फाइव है तो ये ग्राम में है, तो ग्राम में तो इतना ग्राम में कितना लगेगा, इतना लगेगा, तो ये तो बन जाएगा आपका ग्राम ही बन जाएगा ना, यहाँ दे रहा है किलो में। तो एक काम करते हैं, इसको इतना से भागा दे दें, एक हज़ार से भागा दे दें तो यह किलो में डाइवर्ट हो जाएगा, दशमलव के बाद एक शून्य। अब यहाँ से काटते हैं पच्चीस चौके सौ और पच्चीस तिया के पचहत्तर, पच्चीस तिया के पचहत्तर, और फिर अगर चार से काटते हैं तो चार से इसको काट लीजिए, तो चार इकाई चार, चार इकाई चार, और फिर चार इकाई चार तीन और पाँच चार अट्ठी के बत्तीस और तीन चार अट्ठी के बत्तीस, यानी कि ग्यारह पॉइंट अट्ठासी देता है, नहीं आता है ऑप्शन में कोई है ही नहीं। सैंतालीस पाँच पर दो आपका है और उसके बाद में आपका है सात पाँच और बटा में आपका एक दो तीन चार है, पच्चीस तिया के पचहत्तर पच्चीस चौके सौ, यानी कि आपका आ गया जाकर, और तीन यहाँ था ना, तो यहाँ चार से काट दें तो कितना आ जाएगा, चार एकम चार और फिर चार एकम चार, तीन चार अट्ठी के बत्तीस और फिर तीन चार अट्ठी के बत्तीस, यानी कि आठ तिया के चौबीस, आठ तिया के चौबीस के आठ तिया के चौबीस के चार बाकी हाथ में, आठ तिया के चौबीस के चार बाकी हाथ में दो, आठ तिया के चौबीस पच्चीस और छब्बीस के छः बाकी हाथ में दो और तीन दो तीन दो पाँच और तीन एक तीन दशमलव पैंतीस छः, अरे आता ही नहीं है यार, तो कैसे कहाँ गलती हुआ, धातु की पाइप की लंबाई सात दशमलव पाँच है तो सात दशमलव पाँच कहाँ लिखे थे, पाँच है, और आपका इसमें से घटाने के बाद दो दशमलव पाँच में से एक दशमलव पाँच गए तो डेढ़ गए तो डेढ़ डेढ़ और ओ हो हो नहीं है, यानी कि आपका दो में से एक गया तो आपका एक बचबे करेगा, और सेंटीमीटर में सेंटीमीटर में, और इसको भी सेंटीमीटर, अच्छा ये तो आपका मीटर में ना है तो सबको सेंटीमीटर में किए हैं तो ये तो हो ही जाएगा, फिर इसको सेंटीमीटर में है ही है, फिर आपका दो कहाँ से रहा है, दो तो फार्मूला वाला है तो बन रहा है ना का है, यानी कि आपका हो जाएगा जा कर के दो गुने में आपका बाईस बटे के सात और गुने में एक और गुने में सात पाँच छः हो जाएगा। सात से काटते हैं तो सात एकम सात और फिर आपका पाँच उतरा तो फिर जीरो, फिर छः उतरा, फिर छः बयासी सत्ती अट्ठी के छप्पन, तो आप काट लीजिए बाईस दूनी के चौवालीस, एक सौ आठ गुने में आपका चौवालीस, तो आठ चौके बत्तीस के दो बाकी हाथ में तीन और जीरो, तो आपका हो जाएगा दो बाकी हाथ में तीन और चार, तो आपका तीन हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा चार, और यही चीज़ सेम चार तीन दो हो जाएगा, फिर दो तीन दो पाँच, चार तीन सात और आपका आ जाएगा चार, चार सात पाँच दो तो आया ही है, तो चार सात पाँच दो और गुने में आपका पचहत्तर और भागा में आपका हो जाएगा जाकर एक दो तीन वो पहले से था, एक वो बाद में आएगा, तो पच्चीस तिया के पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, फिर चार से काटते हैं तो चार एकाएँ चार और फिर चार एकाएँ चार, पाँच छः सात तीन, तो चार अट्ठी बत्तीस, चार अट्ठी के बत्तीस, तैंतीस चौंतीस पैंतीस तीन, फिर चार अट्ठी के बत्तीस और फिर चार से इसको काटते हैं तो चार एकम चार, यानी कि आपका बचा एक एक आठ आठ गुने में आपका तीन बटे में आपका हो जाएगा जाकर के सौ, तो हो जाएगा आठ तिया के चौबीस के चार बाकी हाथ में दो, आठ तिया के चौबीस पच्चीस और एक छब्बीस के छः बाकी हाथ में दो और तीन दो पाँच और तीन एकाएँ तीन बटे में आपका आता है सौ, तो यानी कि पैंतीस दशमलव छः चार। वेरी सॉरी, इसका जो होती है वो आपका गलती हो गया पहले ही, यानी कि आपका जो है वो शंकु का आयतन होती है वो पाई आर स्क्वायर एच होती है, पाई आर स्क्वायर एच होती है, यानी कि आपका होती है बाईस बटे के सात और गुने में आपका होती है जाकर के कितना, यानी कि आपका दो दशमलव पाँच हो जाएगा ना, तो दो दशमलव पाँच का आपका हो जाएगा स्क्वायर माइनस में आपका हो जाएगा जाकर के एक दशमलव पाँच का हो जाएगा आपका स्क्वायर, और फिर आपका हो जाएगा जाकर के ऊंचाई कितना है तो आप कहेंगे सात सौ छप्पन है, अब यहाँ से देखेंगे तो आपका हो जाएगा जाकर के बाईस बटे में आपका सात और गुने में आपका हो जाएगा जाकर कितना हो जाएगा, ए, हो जाएगा जाकर के आपका छः सौ पच्चीस और माइनस में आपका हो जाएगा जाकर के दो सौ पच्चीस हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा जाकर के सात पाँच छः, फिर आपका हो जाएगा जाकर के पच्चीस में पच्चीस जीरो छः में से तो आपका चार बचेगा, यानी कि बाईस बटे के आपका सात हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बाईस बटे के सात और गुना में आपका हो जाएगा बाईस बटे के सात हो जाएगा, बाईस बटे सात और गुने में आपका चार और गुने में आपका सात पाँच छः हो जाएगा। सात से सात कम सात और सत्तू अट्ठू के छप्पन, बाईस चार दूनी के अट्ठासी आपका हो जाएगा, अट्ठी अट्ठी चौंसठ हो जाएगा और आठ हो जाएगा। फिर आपका आठ छः चार आपका हो जाएगा, चार छः चार दस के जीरो बाकी एक, आठ छः चौदह और एक पंद्रह पाँच बाकी तुम्हें एक आठ आठ और एक नौ, यानी कि आपका हो जाएगा इतना हो जाएगा पंचानवे जीरो पंचानवे जीरो आपका पंचानवे जीरो चार आपका हो जाएगा। पंचानवे जीरो अगर चार होता है, पंचानवे जीरो चार होता है और इतना में लगता है जाकर के आपका देख लीजिए पंचानवे पंचानवे जीरो आपका चार हो जाएगा और गुने में आपका हो जाएगा कितना सेवन पॉइंट फोर, ये आपका ग्राम में पहुंच गया। इसको हम एक हज़ार से भाग दे देंगे तो ये पहुंच जाएगा कहाँ, किसमें आपका ये जो पहुंच जाएगा वो आपका किलोग्राम में पहुंच जाएगा। और एक शून्य और यानी कि पचहत्तर से इसको गुना कर दीजिए तो आपका पच्चीस तिया के पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस तिया के पचहत्तर, चार से कटेगा आपका चार दूनी के आठ और चार तिया के बारह, तेरह चौदह पंद्रह यानी कि तीन, चार सत्ते के अट्ठाईस, अट्ठाईस चार छक्का चौबीस, यानी कि आपका छोतिया के अठारह के आठ बाकी हाथ में एक, सतिया के इक्कीस और एक बाईस के, के हाथ में दो, तीन तिया के नौ, दस और एक ग्यारह के एक बाकी हाथ में एक और तीन दूनी छः और एक सात, इकहत्तर पॉइंट टू एट आपका आएगा, जो कि आपका जो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अब जो हमारे पास जो आ रहे हैं वो लगता लगता है कि जीके है, तो चलिए जीके को हम देखते हैं। हाल ही में हाल ही में किस सुंद सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज जीता है? तो किसने जीता है दोस्त? तो वो आपका जीता है आपका आ, नंदिनी नंदिनी गुप्ता ने जीता है। किसने जीता है? आपका आपका नंदिनी गुप्ता ने जीता है। जीके की ये पहले नंबर क्वेश्चन है। किसने जीता? नंदिनी गुप्ता ने दिखा था। आपका correct answer option number D हो जाएगा।
चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि <clears throat> कहता है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से शास्त्रीय नृत्य की शुरुआत कोली केलीकोट्टू नामक ढोल बजाते बजाने के प्रदर्शन के साथ होती है? तो निम्न में से कौन से शास्त्रीय नृत्य की निम्नलिखित में से कौन से शास्त्रीय नृत्य की शुरुआत केली कोट्टू नामक ढोल बजाने के प्रदर्शन के साथ होती है? तो वो आपका होती है कथकली, आपका कथकली से होती है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे दुनिया भर में भरतनाट्यम की समाग सम समा साम्राज्ञी के रूप में जाना जाता है? तो वो आपका जाना जाता है तंजौर वाला सरस्वती जाना जाता है। निम्नलिखित में से खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? तो खिलजी वंश के संस्थापक थे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। कानून के शासन कानून के शासन विचार निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से अपनाया गया? कानून के शासन का विचार निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से अपनाया गया था? तो वो अपना अपनाया गया था यूनाइटेड किंगडम से। अगला नंबर क्वेश्चन है, सत्रह सौ छियानवे में किस वैज्ञानिक ने निहारिक निहारिका परिकल्पना को संशोधित किया <clears throat> संशोधित किया? तो आपका वो किया था आपका पियरे पियरे लाप्लास ने। इसके बारे में डिस्क्रिप्टिव ये है, पियरे लाप्लास, इन्होंने इन, इन्होंने लाप्लास का समीकरण तैयार किया और लाप्लास परिवर्तन का नेतृत्व नेतृत्व किया, जो कि गणितीय भौतिकी की कई शाखाओं में दिखाई देता है तथा ये ब्लैक होल के समान विचार का सुझाव देने वाले प्रथम व्यक्ति भी थे। निहारिका परि परिकल्पना हमारे सौर मंडल का निर्माण धूल और गैस के संग्रहण संग्रहण से बने निहारिका बादल से हुआ है। ब्रह्मांड ब्रह्मांड के ब्रह्मांड के विस्तार के बारे में बिग बैंग सिद्धांत जॉर्ज जॉर्ज लेमैत्रे द्वारा प्रस्तावित किया गया था। पंचवर्षीय योजना में योजना आकाश योजना अवकाश की अवधि योजना अवकाश की अवधि जो था वो उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर था। डिस्क्रिप्टिव यह है कि योजना अवकाश या या चीन भारत चीन भारत युद्ध और भारत पाकिस्तान के कारण तीसरी योजना की विफलता का संकेत। कॉर्निया के पीछे एक गहरे रंग की पेशीय संरचना होती है। कॉर्निया के पीछे एक गहरे रंग की पेशीय संरचना होती है जिसे <clears throat> जिसे क्या कहते हैं, जिसके परितारिका कहते हैं।
परितारिका जो पुतली नेत्र गोलक में प्रवेश करने वाले प्रश्न प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता <clears throat> के आकार को नियंत्रित करता है, जो परितारिका परितारिका के केंद्र के अस्थायी आकार का एक छिद्र है। आंख की लेंस प्रणाली एक प्रकाश एक प्रकाश संवेदनशील स्क्रीन पर एक प्रतिबिंब बनाती है जिसे रेटिना कहते हैं। प्रकाश एक पतली झिल्ली के माध्यम से आंख में प्रवेश करता है जिसे कॉर्निया कहा जाता है। आंख का लेंस रेटिना पर वस्तु का उल्टा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर समुदाय को किस राज्य सरकार ने ओबीसी का दर्जा दिया है? तो ट्रांसजेंडर समुदाय को किस राज्य सरकार ने ओबीसी का दर्जा दिया है? तो वो दिया आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ट्रांसजेंडर समुदाय के को ओबीसी के लिए दर्जा दिया है। और ट्रांसजेंडर समुदाय के मध्य प्रदेश राज्य <clears throat> पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत जोड़ा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के महाराष्ट्र राज्य का एक प्रसिद्ध त्यौहार है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत के भारत के भारत के महाराष्ट्र राज्य का एक प्रसिद्ध त्यौहार है? तो वो आपका है गुड़ी गुड़ी पड़वा। वर्ष उन्नीस सौ पंद्रह में पैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो 2015 से पैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो आपका हुआ था केरला में हुआ था। इसके बारे में डिस्क्रिप्टिव ये है कि केरल राष्ट्रीय खेल केरल ने दूसरी बार पहली बार उन्नीस सौ सतासी में सत्ताईसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी इसकी मेजबानी की। पैंतीसवें राष्ट्रीय खेल ग्रीन फील्ड स्टेडियम में उद्घाटन समारोह आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन श्री श्री बें श्री वेंकैया नायडू ने किया। प्रथम राष्ट्रीय खेल त्यौहार लाहौर में आयोजित किए गए। प्रथम आधुनिक राष्ट्रीय खेल न्यू दिल्ली, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल गोवा में आपका हुआ था। निम्नलिखित में से किस भारतीय संगीतकार की आत्मकथा का शीर्षक रागमाला है? निम्नलिखित में से किस किस भारतीय संगीतकार की आत्मकथा का का शीर्षक रागमाला है? तो वो आपका है रविशंकर। रविशंकर उनकी अन्य पुस्तकें आपका Maya musical my life yours in music, एक एक ग्राफिक आत्मकथा Zakir Hussain a life in music music Nasiruddin Kabir के साथ आपका जो ये है।
सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय सेना में महिला रेजी, रेजिमेंट का नाम क्या था? तो सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय सेना में महिला रेज, रेजिमेंट का नाम क्या था? तो वो आपका झांसी की रानी रेजिमेंट था। झांसी की रानी रेजिमेंट सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय सेना में महिला रेजिमेंट का नाम था। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार देश में आपातकाल घोषित होने पर होने पर भी निलंबित नहीं किया जा सकता? तो वो क्या है? बीस और इक्कीस निलंबित नहीं हो सकता। अनुच्छेद बीस और इक्कीस आपातकालीन प्रावधान भारत के संविधान के भाग भाग आपका कितना है? तो भाग आपका है जो वो अठारह अठारह में अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक निहित है। अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रीय शासन अधिनियम, राष्ट्रीय शासन, अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल। तो आपका बावन पहले तो आपका जो है साठ है राष्ट्रीय आपातकाल, बावन जो है राष्ट्रीय आपातकाल, उसके बाद छप्पन जो है वो आपका राष्ट्रीय शासन राष्ट्रपति शासन और अनुच्छेद जो तीन सौ साठ आपका वित्तीय आपातकाल। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक प्रचुर आपका जो है वो मोनाजाइट मोनाजाइट निक्षेपों में से एक है? तो वो आपका है केरला। केरला दुनिया का सबसे समृद्ध मोनाजाइट भंडार केरल के पाला पालक्कड़ और आपका कोलम कोल्लम जिलों में पाया जाता है। भारत में परमाणु खनिज में मुख्य मुख्य रूप से थोरियम और आपका यूरेनियम के बहुत कम भंडार शामिल। विज्ञान की आवर्त सारणी में एच की रासायनिक तत्व का का प्रतीक है। तो एच का रासायनिक तत्व का प्रतीक आपका हाइड्रोजन। परमाणु संख्या एक, यह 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 ब्रह्मांड में सबसे हल्का और सबसे प्रचुर तत्व है। इसका नाम लेवोजियर ने दिया है। कौन? लेवोजियर ने दिया है। यह एक रंगहीन, गंधहीन और गैस है और इसका घनत्व सबसे कम है। जीवाश्म ईंधन के विपरीत जब हाइड्रोजन जलाया जाता है तो यह यह उपोत्पाद के रूप में केवल केवल जल उत्पाद जल उत्पन्न करता है, जिसका अर्थ है कि कोई हानिकारक ग्रीन हाउस गैस गैस उत्सर्जन नहीं होता है, इसलिए इसे भविष्य का ईंधन माना जाता है। अन्य अन्य तत्व हीलियम और आपका पारा और आपका हेलियम एच ओ सिक्स थ्री। भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस, भारतीय भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस जो मनाया था उनतीस अगस्त। उनतीस अगस्त को हॉकी के दिग्गज मेजर ध्यानचंद को श्रद्धांजलि के रूप में मनाया जाता है, जिनका जन्म उन्नीस सौ पाँच में इसी तारीख को हुआ था। महात्मा गांधी की याद में तीस जनवरी शहीद दिवस। महात्मा गांधी की याद में तीस जनवरी शहीद दिवस। वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन है? तो आपका कौन है जी? आपका है ग्लेन मैक्सवेल। वनडे विश्व कप 2023 में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल बने हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष को भारत के जनसांख्यिकी इतिहास के महान विभाजन का वर्ष है? तो आप कहेंगे उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्कीस। उन्नीस सौ इक्कीस भारत के जनसंख्या जनसांख्यिकी इतिहास में में एक महान विभाजन का वर्ष है, जब मृत्यु मृत्यु दर में गिरावट शुरू हुआ हुई, जिससे जनसंख्या वृद्धि की दर में तेजी आई। करतारपुर साहिब कॉरिडोर भारत के गुरुदासपुर के डेरा बाबा नामक नानक मंदिर को पाकिस्तान के करतारपुर करतारपुर गुरुद्वार गुरुद्वारे से जोड़ता है, जो कि आपका जो है वो रावी नदी के तट पर है। रावी नदी करतार करतारपुर कॉरिडोर करतारपुर कॉरिडोर का प्रस्ताव प्रस्ताव पहली बार उन्नीस सौ निन्यानवे की शुरुआत में उस समय क्रमशः भारत और पाकिस्तान के के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और आपका नवाज शरीफ द्वारा किया गया था। अगला नंबर हमारे पास रीजनिंग के क्वेश्चन है। कहता है कि पांच छात्र ए एम सी वाई और आपका जी एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र के विपरीत दिशा की ओर मुंह करके बैठे हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि वो इसी क्रम में हो। एम ए के ठीक बाईं ओर और जी से ठीक दाईं ओर बैठा है। बाई ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है। जी के बाएं ओ बाएं दूसरे स्थान पर कौन बैठे हैं? क्वेश्चन जैसे कि आपने देखा ही, क्वेश्चन जो कहता है कि पांच जो है वो छात्र है, क्या है? आप कहेंगे कि पांच जो है वो क्या है? छात्र है। तो पांच को छात्र को हम कुछ इस तरह से बैठा देते हैं, एक दो तीन चार पाँच को हमारे पास छात्र है। कहता है कि पांच छात्र ए एम सी वाई और आपका जी एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र के विपरीत विपरीत दिशा की ओर मुख करके बैठा हुआ। विपरीत दिशा के मतलब आपका उसका जो दाहिना है वो इधर अब होगा, इधर होगा ना, तो इधर होगा तो हम इधर कुछ इस तरह से पॉइंट कर देते हैं। फिर कहता है कि लेकिन जरूरी नहीं कि इसी क्रम में है। एम ए के ठीक बाईं ओर और जी के ठीक दाईं ओर है। एम जो है ना, एम को मान लीजिए कहीं पर रखते हैं, चलो एम को यहीं पर रखते हैं, तो कहता है कि एम जो आपका है ना ए, ए के ठीक बाईं ओर, ए के ठीक बाईं ओर, तो ए का, ए का बायां आपका कहाँ, आप कहेंगे ए का बायां जो आपका है वो ये है, ए का बायां ये है आपका, ए का बायां है और जी के ठीक बगल में है, जी के ठीक बगल में, तो जी यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है जी। कहता है कि बाई ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है, बाई जो है ना वो ए का निकटतम पड़ोसी नहीं, इसका मतलब बाई जो है यहाँ है। अब जो बच गया A M C by, A M C बच गया, सी एम बाई तो हो ही गया। पूछता है कि जी के बाएं, जी के बाएं दूसरे स्थान पर कौन बैठा, तो जी के बाएं, जी के बाएं दूसरे स्थान पर कौन बैठा हुआ, तो आप कहेंगे कि सी बैठा हुआ, तो आप कहेंगे सी इज द करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि एन जी एम, अच्छा इसमें कौन हो सकता है, कहता है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करता है, तो कौन करता है, एन जी एम। आंसर आपको पता ये होगा, लेकिन कैसे होगा आप देखिए कि पहले तो तेरह पर है, तेरह के बाद आपका है चौदह, चौदह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सोलह, सोलह के बाद सत्रह होगा, तो क्यू और कोई में है, तो क्यू और कोई में नहीं है, यानी कि यही आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ये देखिए कटिंग और फोल्डिंग वाला आपका जो क्वेश्चन है, इसको काटेगा तो कैसे होगा, मुझे ख्याल से आप इसको जब काटेगा तो ये आपका आएगा नीचे आएगा, यानी कैसे नीचे वाला, नीचे वाला तो सीधा वाला आपका जो है ही नहीं है। ये जब काटेगा तो ये कोना में आपका जो आएगा वो सीधे आएगा, यानी कि आपका जो है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सी इज द करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर है कि आपका ई है, वाई है, आई है, ई है, एल है, तो ये कैसे हो जाएगा आपका, ये होगा आपका पाँच है, तो E A R L Y, E A R L Y, I M A G E, I M A G E और एल ए एस ई आर, तो आपका इधर से लिख लीजिए, इधर से लिख लीजिए R R E S A L E, ऐसे नहीं लिखिए, I M A G E, तो आपका R E S A L, R E S A L आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि ने कुछ भाषा में इसका इतना दिया होता है, एक बार जोड़ लीजिए, छः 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 पाँच ग्यारह और ग्यारह और ग्यारह और बाईस कितना हो जाएगा, ग्यारह और बाईस तैंतीस और तैंतीस और तैंतीस और पाँच आपका अड़तीस और अड़तीस और अड़तीस और आठ आपका हो जाएगा जाकर के छियालीस और दस आपका छप्पन।
छप्पन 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 और नौ आपका हो जाएगा जाकर पैंसठ और पैंसठ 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 और पैंसठ पैंसठ और आपका नौ हो जाएगा जाकर के आपका चौहत्तर चौहत्तर दस चौरासी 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 और आठ आपका बानवे। तो बानवे बानवे की उल्टा लिखा गया है, यानी कि इसका भी उल्टा लिख देते हैं। तो तेरह और तेरह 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 और एक चौदह और चौदह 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 के बाद आपका हो जाएगा चौंतीस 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 और बीस आपका हो जाएगा जाकर के चौवन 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 और एक पचपन और पचपन और बीस आपका हो जाएगा जाकर के पचहत्तर और पचहत्तर और पाँच अस्सी और अस्सी और अस्सी और सात चार चौरासी चौरासी यानी कि अड़तालीस आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर ये आपका कथन और निष्कर्षण वाला क्वेश्चन है, तो इसको चले बनाते हैं। क्वेश्चन जो है वो कहता है कि सभी कंप्यूटर फुटबॉल है, जितना भी कम जितना भी कंप्यूटर है ना सब के सब फुटबॉल है। उसके बाद में कुछ फुटबॉल कुछ फुटबॉल गोला है, कुछ फुटबॉल जो है ना कुछ फुटबॉल जो है ना आपका गोला है, गोला है। और कुछ गोल स्टूल है, कुछ गोल जो है ना वो क्या है आपका, कुछ गोल जो है ना वो आपका स्टूल है। कथन कहता है कि कुछ फुटबॉल कंप्यूटर है, कुछ फुटबॉल कंप्यूटर है, अगर बाहर से अंदर की जाता है कुछ कह के तो वो सही होती है, ये आपको याद रखनी। कुछ गोल फुटबॉल है, कुछ गोल फुटबॉल है, एकदम सही है। फिर कहता है कि कुछ स्टूल गोल है, कुछ स्टूल गोल है, एकदम सही है, मतलब कि तीनों निष्कर्षण सही है, यानी कि आपका सभी निष्कर्षण अनुसरण करता है, ये करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि उस विकल्प आकृति का चयन करें जो दी गई आकृति में उसके उसके भाग के रूप में अंतर्निहित अंतर्निहित है। तो अंतर्निहित किसमें है? मेरे ख्याल से इसमें लगता है कि अंतर्निहित आपका है, अरे यार ये अंतर्निहित आपका किसमें है? मुझे मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर सी होगा, ओ सॉरी बी होगा यार, बी होगा, बी होगा, नहीं इसमें नहीं निहित है, ओ सॉरी इसमें निहित है। अगला नंबर क्वेश्चन है कहता है कि कुछ इस तरह से है, और ये आपका जो है वो डिक्शनरी का क्वेश्चन है। क्या है? डिक्शनरी का क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसको, इसमें कौन कौन आपका हो जाएगा। इसमें जो आपका हो जाएगा ओ भी ई और कहता निम्न शब्द अंग्रेजी शब्दों के अनुसार व्यवस्थित करने के पश्चात कौन सा तीसरे स्थान पर है? तो तीसरे स्थान पर कौन है आपका? आपका जाकर के हो जाएगा ओ भी ई आर तो कट जाएगा, ओ भी देखते हैं तो आपका O V E R, O V E R तो कट जाएगा, ठीक है जी। O V E R, O V E W तो कट जाएगा, डब्लू तक। उसके बाद में आपका है ओ है, उसके बाद में आर है, ओ आर, तो यानी कि पहले नंबर में ओ होगा फिर आर हो, यानी कि पहले होगा ओ, पहले होगा एक और उसके बाद में होगा, उसके बाद में दो होगा, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद में आपका तीन गो में देखते हैं, तीन गो में आपका जो है वो H H W W W, अच्छा ई ई, उसके बाद में आपका होगा जा कर के पहले तो होगा पाँच और उसके बाद में होगा आपका चार, क्या, और उसके बाद में होगा तीन, यानी कि तीसरा नंबर पर जो होगा वो तीन होगा, और कौन होगा, यानी आपका ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट उत्तर हो जाएगा। दिए गए समीकरण को संतुलन करने के लिए किन दो संख्याओं को परस्पर बदलना चाहिए। देख लीजिए आपका पाँच चार, एक संख्या को देख लीजिए, ऐसे आंसर में ये है तो दस और पाँच को बदल के देख लीजिए। देखिए दस और पाँच को बदलिएगा तो आपका हो जाएगा जाकर के दस, यहाँ पे दस लिखेगा और वहाँ पर पाँच लिखिएगा तो आपका हो जाएगा जाकर के, चलिए इसको बना के देखते हैं। चलिए दस और पाँच को बदलते हैं। पहले तो आपका है पाँच की जगह पे हम दस करते हैं और फिर माइनस में चार, फिर भागा में आपका दो, गुने में आपका दस तो हो ही गया। अब यहाँ पे पाँच लाते हैं और प्लस में आपका सात लाते हैं, तो यानी कितना हो जाएगा आपका दस होगा और माइनस में आपका हो जाएगा जाकर के चार बटे के दो और गुने में आपका पाँच प्लस में आपका सात, यानी कि यहाँ से अगर कटेगा ही नहीं है तब कैसे आएगा, कटेगा तो ज़रूर पाँच चौके बीस, यानी कि यहाँ से कटेगा तो आपका पाँच चौके बीस यानी कि आपका दस आएगा और दस और दस खत्म हो जाएगा तो यानी कि आपका बचेगा सात बचेगा। अब देखिए फिर आपका ऐसा क्वेश्चन है, कहता है कि आपका जो उस आकृति में कैसा होगा। आप देख सकते हैं कि अगर मैं बोलूँ तो ये पहले तो आपका ये भरा हुआ है, तो उसके बाद में फिर भरा हुआ ऊपरे चल गया, फिर भरा हुआ इधर आ गया, फिर भरा हुआ इधर आ गया। अब भरा हुआ जो आएगा वो इधर आएगा, ऐसा कुछ। अभी भरा हुआ जाएगा वो इधर ही आएगा, यानी कि मगर यूँ कहूँ कि भरा हुआ जो आएगा वो ऐसे आएगा। तो ऐसे वाला आपका कौन कौन है देख लीजिए। ऐसे भरा वाला आपके पास जो है वो आपका सिर्फ, अच्छा ये दोनों है। अच्छा आप देखिएगा, मुझे ख्याल से ये देखिएगा इधर जिधर जिधर इसका जो मुंह है ना, मतलब इधर देखिएगा थोड़ा। तो अगला आपका क्या हो जाएगा, अगला आपका हो जाएगा जाकर के ये देखिए, ये जो है वो इस, इसमें कलर है, जो कलर है, जो कलर है वो आपका किस तरीके से कलर है जो इसके तरफ है। आप देखिएगा ये जो कलर ये, ये जो है वो इसके तरफ है, मतलब कि ये जो ऊपर से आया है तो ये बेस के तरफ है। अच्छा इधर भी है तो ये बेस की तरफ है, इधर भी है तो बेस की तरफ है, तो इधर भी रहेगा तो आपका बेस की तरफ रहेगा, इधर की तरफ नहीं रहेगा, कर्ण की तरफ नहीं रहेगा, बेस की तरफ रहेगा। तो यानी कि डी करेक्ट उत्तर आपका हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। कहता है कि एफ सी का पुत्र है, सी बी का इकलौती पुत्री है, डी ए का इकलौता दामाद है, बी सी का पिता है, ए बी की पत्नी है, डी एफ के एफ से कितना के किस प्रकार संबंध है। तो आपका वो संबंध है। तो क्वेश्चन में जिस तरीके से बोला उस तरीके से इसको पहले सेट करते हैं। कहते हैं एफ जो है वो सी का पुत्र है, सी का जो पुत्र है वो कौन है, सी का पुत्र आपका है एफ, तो यानी कि एफ जो है वो उसका पुत्र है, यानी कि लड़का है। सी बी की इकलौती पुत्री है, सी जो है ना, सी जो है ना वो बी की, बी की, सी जो है ना बी की इकलौती पुत्री है। क्या है, इकलौती पुत्री है, मतलब इसका पुत्र ये है और इसका पुत्र पुत्र ए यह है, एफ है। कहता है डी और ए इसमें नहीं दिया तो उसको छोड़ देते हैं। बी सी का पिता है, बी जो है ना, बी जो, बी जो है वो सी का पिता है, बी जो है वो सी का पिता है, यानी कि बाप है। ए बी, ए जो है वो ए बी की पत्नी है, ए, ए जो है ना बी की पत्नी है, इसका मतलब कि ए जो है ना, ए जो है वो बी की पत्नी, इसका मतलब माइनस है और दोनों में शादी हो चुका है। अच्छा फिर कहता है कि डी ए का दामाद है, डी जो है ना वो ए का दामाद है, ए का दामाद जो है ना वो आपका है कि डी है, यानी कि इसका ये बेटी है तो इसका ये पति है, तो ये दोनों में शादी करवा दीजिए, ये प्लस है। अब वो पूछता है कि एफ से डी, एफ से क्या संबंध है, डी जो है ना वो एफ से क्या संबंध है, एफ से, तो ये इसका, ये इसका क्या था, ये इसका बेटा था, तो बेटवा के अब तो ये, ये इसका बेटा था और इसका पति कौन हुआ, इसका पिताजी हुआ, यानी कि आपका जो है वो पिता करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि जब दर्पण को दाहिनी ओर रखा जाता है तो कौन सी उत्तर आकृति के लिए संबंध है, तो कौन सा आपका है, देखिएगा ये कैसा, अगर दाहिना तरफ रखेगा तो कैसा बनेगा, अगर दाहिना तरफ आप रखिएगा तो कैसा बनेगा, दाहिना तरफ रखिएगा तो कुछ इस तरह से आपका बनेगा, ये तो बनेगा ही बनेगा आपका, ये आपका बनेगा। उसके बाद आपका कैसा बनेगा आप ही बताइए। तो ये आपका जो बनेगा वो आपका बनेगा कैसा बनेगा, ये मेरे ख्याल से वो बनेगा, ये बनेगा आपका ऐसा बनेगा और ये आपका ऐसा बनेगा और ये जो बनेगा वो आपका ऐसा बनेगा और इसमें दोनों चक्का रहेगा भरा हुआ और इसमें दोनों चक्का भरा हुआ रहेगा। और ये जो बनेगा वो आपका बनेगा जाकर के कुछ इस तरह से बनेगा जिसका ये खाली रहेगा और फिर ये जो बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा। तो ऐसा जो है वो आपका कौन है, देख लीजिए, ऐसा जो आपका है वो ये है, देख लीजिए। बाकी तो ये सब है ही नहीं, ये सब में ही तो सीधा है और ये तो बाकी है ही नहीं, इसमें तो ये दोनों कलर है और इसका ए भी है, तो ए तो ए, अच्छा ए तो आपका होगा जब वो सीधे ही होगा तो ये सीधा होगा, बाकी इस समय उल्टा है, दोनों में उल्टा है और ये सीधा है तो इसमें दोनों को दोनों कलर एगो सीधे है, तो आपका हो जाएगा कौन हो जाएगा, तो आप कहें कि वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अच्छा इसमें क्या होगा, इसमें आपका हो जाएगा जाकर के सोलह एक सत्रह अठारह एक उन्नीस सोलह सोलह चार बीस बीस चार चौबीस चौबीस के एक, एक तो सब में है। अच्छा सत्रह सत्रह के बाद पंद्रह पंद्रह के बाद आपका तेरह तेरह के बाद एम, तो एम वाला आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता छह छह व्यक्ति एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की मुख करके बैठे हैं, पी और एस के बीच केवल डी बैठा है, एम और एल के बीच केवल एक्स बैठा है, एस एम के ठीक दाएं पर बैठा है, पी के ठीक दाएं पर कौन बैठा है। अब जिस तरीका से बैठा बोल रहा है उस तरीके से हम करते हैं। कहा छह व्यक्ति कह रहा है तो छह व्यक्ति सबसे पहले हम इस तरीका से कर देते हैं।
छह व्यक्ति है, छह के हम कुछ इस तरह से कर देते हैं। उसके बाद आपका जो है वो कहता है कि केंद्र की मुँह करके बैठा हुआ पी और एस के बीच में केवल डी है। पी और आपका एस के बगल में एक आपका जो है कि सिर्फ पी और पी और एस के बीच केवल डी है। एम और एल के बीच एक्स है, एम और एल के बीच में एक्स है। एस एम के ठीक दाएं नहीं है, एस जो है वो एम के दाएं ओर नहीं है, तो एम आपका यहाँ है। तो कहता है कि एम और एल के बीच में जो एम और एल के बीच में एक्स है, तो पूछता है क्वेश्चन कि पी के ठीक दाएं पर कौन बैठा है, पी के पी के पी के ठीक दाएं ओर कौन बैठा हुआ, तो आप कहेंगे वो बैठा हुआ है, आंसर तो देता है एक्स और आता है आपका जो है वो पी के ठीक दाएं कौन बैठा हुआ, ये तो गलत हो गया। चलिए फिर से देखते हैं, एक और हम गोला ले लेते हैं और ये आपका कुछ इस तरह से रहता है, फिर इस तरह से आपका रहता है, इसका दाएं तरफ ही हो गया, दाएं तरफ ही हो गया, दाएं तरफ ही हो गया, और आपका जो है, अरे यार ये हो गया, इसका बायां तरफ हो गया, नहीं दायां तरफ हो गया ना। छह वृत्ताकार केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं, तो आपका दायां ये हो गया। पी और एस के बीच केवल डी है, पी और एस के बीच केवल डी है, एम और एल के बीच केवल एक्स है, एस एम के ठीक दाएं पर बैठा है, एस एम के एस एस एम के एस एम के ठीक दाएं पर बैठा हुआ है। एस जो है ना वो आपका एम के ठीक, ओ तोरी करी गलत हो गया, यानी आपका कुछ इस तरीका से है, फिर गलत हो गया, यहाँ पे है, और सबका जो है वो आपका दायां जो है वो कुछ इस तरह से है। पी और एस के बीच केवल डी है, ठीक है जी, डी लिख देते हैं। फिर कहता है कि एम और एल के बीच इतना आता है, एस एम के एस एस जो है ना वो एम के ठीक दाएं पर बैठा हुआ है, एस जो है ना वो एम एम के एस जो है ना, एस जो है ना वो एम के एम के ठीक दाएं पर बैठा हुआ। पी पी और एस के बीच केवल डी है, पी और एस, पी और एस के बीच केवल डी है, और फिर एम और एल के बीच एक्स है, एम और एल के बीच केवल एक्स है। अब पूछता है कि पी के ठीक दाएं पर कौन बैठा, पी के ठीक दाएं पर बैठा हुआ है एल। अब आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन है, कहता है कि कंप्यूटर का माउस से संबंध है, तो रेडियो का आपका रिमोट से, टेलीविजन का आपका रिमोट से संबंध है। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि नीचे दिए गए नीचे दिए गए नीचे नीचे एक पासे की दो स्थितियां दी गई है, के वाले फलक के आसन्न फलकों पर क्या क्या आ सकता है। तो इसका क्या हो जाएगा, देखिए आसन्न का पूछा है, मतलब कि आसन्न फलकों पर क्या आ सकता है। तो देखिएगा आप दोनों ने मैच कर रहा है, वो ए कर रहा है मैच, तो ए एच बी आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा ए एच और आपका बी हो जाएगा, और इसके बाद फिर हो जाएगा आपका ए के टी हो जाएगा, ए के टी हो जाएगा। अच्छा के के अच्छा के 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 है जिसमें के और एच नहीं होना चाहिए, एच के और एच नहीं होना चाहिए, एच यानी कि आपका हो जाएगा बी और ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा बी और ए। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है दी गई संख्याओं को आपस में बदलने पर दिए गए व्यंजक का मान बताइए। क्वेश्चन जो है वो आपका इस तरह का से बोल रहा है कि दस दस के जगह बीस करिए और बीस के जगह दस करिए, तो आप कर दीजिए बीस और प्लस में आपका हो जाएगा तीस और माइनस में आपका हो जाएगा पाँच और गुने में आपका हो जाएगा जाकर के दस और भागा में आपका हो जाएगा जाकर के दो। तो गुना कर लीजिए, दो आपका हो जाएगा दो पचे के दस और पाँच पचे के पच्चीस और आपका तीस बीस पचास में से पाँच आपका बचेगा पच्चीस, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन कहता है कि रीतिया अपने कार्यालय से सीधे पूरब की ओर गया और आपका चार किलोमीटर यात्रा करने के बाद दौ दाएं मुड़ गया। यहाँ से वह तीन किलोमीटर की दूरी तय की और फिर से दाएं मुड़ गया। चार किलोमीटर चार किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद वह अंत अंधा बाएं मुड़ गया और सीधे यात्रा की रीतियाँ रीति अंत में अंत में किस दिशा में बढ़ रहा है रहा था। जैसे कि क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा, रीतिया अपने कार्यालय से सीधे अपने कार्यालय से सीधे पूरब की ओर गया, अपने कार्यालय से वो पूरब की गया चार किलोमीटर यात्रा करने के बाद पूरब की गया, पूरब की गया, इसका मतलब है कि वो या इधर गया, पूरब की ओर गया मतलब वो इधर गया। ये चार किलोमीटर है, चार मीटर है, चार मीटर, चार चार किलोमीटर है, सॉरी चार किलोमीटर है। यात्रा करने के बाद वह दाएं मुड़ गया, वह दाएं मुड़ गया, दाएं इसका हो जाएगा इधर हो जाएगा, दाएं मुड़ा। यहाँ से तीन किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद, तीन किलोमीटर के दूरी तय करने के बाद, दूरी तय करने, तीन किलोमीटर की दूरी तय तय की और फिर से दाएं मुड़ गया। अगर फिर से दाएं मुड़ गया तो फिर इधर चल जाएगा। और चार किलोमीटर दूरी तय करने के बाद, चार किलोमीटर दूरी तय करने के बाद वह अंतः बाएं मुड़ गया, वह अंतः फिर क्या हो गया, बाएं मुड़ गया, इधर आ गया, बाएं मुड़ गया और सीधे यात्रा की रीतियां अंत में किस दिशा में बढ़ रहा है, अंत में वो बढ़ रहा है दक्षिण की तरफ, यानी कि आपका जो है वो दक्षिण करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। उसके बाद एक उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार जिस प्रकार दूसरा दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। पी और उसके बाद में आपका है पी और आपका है जो जी है, यानी कि इसमें कौन हो जाएगा, सोलह और सोलह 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 छः सोलह छः बाईस और बाईस और बाईस और बाईस और बाईस छः सोलह छः बाईस, तो आपका ए और छः कितना हो जाएगा, जी हो जाएगा, जी वाला है, ओह तोरी के जी वाला है सात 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 छः तेरह, तो आपका बी, तो बी छः दो आठ, यानी कि एच आपका हो जाएगा, यानी कि आपका जो है वो we correct उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि पच्चीस अट्ठाईस तेईस तीस इक्कीस तैंतीस का होगा। पच्चीस पच्चीस के बाद अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, तीस तीस, अट्ठाईस दो तीस, तीस दो बत्तीस होना चाहिए ना। पच्चीस पच्चीस यानी कि तेईस, तेईस के बाद आपका होना चाहिए तेईस। तो पूछता है कुछ उस विकल्प को पहचानो निम्नलिखित श्रृंखला में से संबंधित नहीं है, तो आपका देखिए अट्ठाईस दो तीस, तीस दो बत्तीस होना चाहिए यहाँ पे, क्या यहाँ पे आपका होना चाहिए था बत्तीस, और फिर आपका हो जाएगा जाकर के बत्तीस हो गया, उसके बाद में आपका अट्ठाईस, उसके बाद पच्चीस, आप पच्चीस में से दो गया तो आपका तेईस, तेईस में से दो गया तो आपका इक्कीस, इक्कीस में दो जाएगा तो आपका हो जाएगा जाकर के उन्नीस। तो आपका कौन देता है, तैंतीस गड़बड़ है, तो तैंतीस गड़बड़ है तो क्या देता, तैंतीस आपका गड़बड़ है। अगला नंबर क्वेश्चन है हिंदी का है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है? मैं उसे चुप रहने रहने के रहने को कहता रहा पर उसने एक नहीं सुनी। ये तो लगता है कि अशुद्ध वाक्य है। पोत नष्ट हो गया पर यात्रियों को बचा लिया गया। पृथ्वी गोल है और हम इसे प्रमाणित कर सकते हैं। पृथ्वी गोल है और हम इसे प्रमाणित, ये तो ठीक है। वह उस स्कूल में पढ़ा जो उसके गांव के निकट था, यानी गलत आपका हो जाएगा, जाकर के आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गलत हो जाएगा। उसके बाद आपका है यह रास्ता है सावधानी से चले, यह रास्ता है सावधानी से चले। उपर्युक्त वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति शुद्ध वर्तनी वाले सही शब्द द्वारा कीजिए। यह रास्ता दुर्गम है, यह रास्ता दुर्गम है, यह रास्ता दुर्गम है, ये आपका सही हो जाएगा, दुर्गम है। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कारण करण कर करण कारक का उदाहरण नहीं है? सब ही भाग को रोते हैं, सब ही भाग को रोते हैं। वह कलम से, ये तो है ये। मैं लाठी से, ये तो है ये। बच्चों गेंद से, ये भी है ये। तो यानी कि आपका हो जाएगा ओ आपका ये कुछ दिया हुआ है डिस्क्रिप्टिव कि सभी सब ही भाग को रोते हैं। करण कारक वह वह साधन जिसके क्रिया होती है वह वह करण कहलाता है, यानी जिसकी सहायता से किसी काम को अंजाम दिया जा सकता है। अगला नंबर है, ये कहता है कि मैं रविवार के दिन तुम्हारे घर आऊँगा। मैं रविवार के दिन तुम्हारे घर आऊँगा वाक्य में रेखांकित वाक्य खंड के खंड के स्थान पर उचित वाक्य खंड या या शब्द का प्रयोग करें। मैं मैं रविवार के दिन तुम्हारे घर आऊँगा। वाक्य में रेखांकित वाक्य खंड के स्थान पर उचित वाक्य खंड या शब्द का प्रयोग करें। मैं रविवार को मैं रविवार के दिन तुम्हारे घर आऊँगा। मैं रविवार को तुम्हारे घर आऊँगा, ये सही होगा। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि यह घटना अद्भुत है, यह घटना अद्भुत है। उक्त वाक्य में प्रयुक्त अद्भुत के स्थान पर उसके समानार्थी शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वाक्य में नहीं किया गया? यह घटना अद्भुत अद्भुत है, यह घटना आश्चर्यजनक है, यह घटना भयानक है।
अद्भुत के स्थान पर उनके समानार्थी। यह घटना भयानक है, यह घटना विलक्षण है, नहीं, यह घटना अजीब है। अगला है कि मैं गेंदे की जगह मैं गेंदे की जगह के फूल देवी को अर्पित करूंगा। मैं गेंदे गेंदे की जगह के फूल देवी को अर्पित करूंगा। उपयुक्त वाक्य में कोष्ठ शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा। तो जगह नलिन की जगह आपका कमल, कमल का फूल उसको ए, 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 फूल देवी को अर्पित करूंगा। अगला नंबर है कि नाव के पर्यायवाची शब्द से निम्न वाक्य पूर्ण कीजिए। नाविक से नदी पार करता, नाविक कश्ती से पार करते, नाविक तरु, रैन आपका रेत आपका जो है वो कश्ती से पार करती है। उसके बाद में है कि विलोम शब्दों का निम्न में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आकाश के पताल, अग्नि के आग, ये नहीं, अपना अपना के पराया, अवस्था के अनास्था। अगला नंबर है कि आपका जो कि यह यह उसके जीवन की प्रमुख घटना थी। इस वाक्य में प्रमुख शब्द प्रमुख के स्थान पर उसके विलोम शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वाक्य में किया गया है? यह उसके जीवन की प्रमुख घटना थी, यह उसके जीवन की क्षीण घटना थी, यह उसके जीवन की विशिष्ट घटना थी, यह उसके जीवन की की गौण घटना थी। अगला नंबर है कि इस यह उसके जीवन की प्रमुख घटना थी, तो हम लोग पढ़े कि इसके बारे में देता है कि यह उसके जीवन की गौण घटना थी। विलोम शब्द क्षीण के पुष्ट, विशिष्ट के सामान्य, महत्वपूर्ण के महत्वहीन। उसके बाद में आपका जो है जानने की जो इच्छा रखता है, जानने की इच्छा, लिप्सा, जिज्ञासा, जिज्ञासा उसको बोलते हैं। वह पर्वत जहाँ से सूर्य का अस्त माना जाता है, अस्तचालन, अस्तचालन उसको बोलते हैं। अगला नंबर है कि निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा क्या है? यह बिना कारण ही बाल बाल बचना, यह बिना कारण बाल बचना, वह वह बिना कारण ही मक्खी मारता, वह बिना कारण ही भूत भूत सवार होता, वह बिना कारण ही मुंह फुला लेता, ये सही है।
अगला नंबर हमारे पास है कि निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा जेठ की गर्मी, अंगार बरसने जैसी, अंधकार बरसने जैसी, ठंडी जैसी, सर्दी जैसी, अंग, अंगार बरसने जैसी। उसके बाद में आपका जो है देखिएगा, आज घर घर बांटे जाने वाले समाचार पत्र से लगभग सभी की लगभग सभी की छुट्टी कुशलता कुशल दिनचर्या दिनचर्या। आज घर घर बांटने वाले समाचार पत्र से लगभग सभी की दिनचर्या प्रारंभ होती है। उसके बाद में आपका प्रारंभ होती है। यह हमारे जीवन की यह हमारे जीवन की दैनिक दैनिक आवश्यकता बन गई है। किसी कारणवश यदि इसे पढ़ने का पढ़ने का अवसर दबाव नहीं अवसर अवसर नहीं मिलता तो ऐसा प्रतीत होता है कि मानो कोई बड़ा और महत्वपूर्ण कार्य छूट गया हो। और समाचार पत्र से घर बैठे ही बहुत ही कम पैसा में देश विदेश का समाचार प्राप्त हो जाता है। यह यह सभी प्रकार के समाचार और जनता के मध्य जनता के मध्य क्या जनता के मध्य जनता के मध्य सेतु सेतु का कार्य करता है। इस कक्ष की लंबाई ऊंचाई और चौड़ाई बराबर है, एक रूप है। उस उपयुक्त भाग में शब्द भाववाचक संग संज्ञा शब्द नहीं है तो कौन है? ऊंचाई एक रूप एक रूप नहीं, ऊंचाई तो है ये है, लंबाई है ये, चौड़ाई है ये है। इसमें इनमें से कौन सा शब्द कालवाचक अव्यय का उदाहरण है? तो कालवाचक अव्यय का उदाहरण आपका इधर उधर, कालवाचक अव्यय तब, दूर, यहाँ, तो कौन है? तब है। तो I hope दोस्तों ये यहाँ पे आपका जो है पूरी 21 जनवरी 2024 की मॉक टेस्ट जो एनालिसिस था वो यहाँ पे कंप्लीट होती है और काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम लगा, लेकिन हम लोगों ने एकदम 100 के 100 क्वेश्चन को पूरा करके ही छोड़ा। और हर एक क्वेश्चन पर आप एक मल्टीपल्स टाइम अगर आप टाइम देते हैं तो आपके अंदर जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ती है। और ये जो है वो वीडियो आपको मैं आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा बुरा लगा नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला पड़ा है, जाइए और कमेंट करिए दोस्त। और मेरे अंदर जो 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 कमियां है, जो मेरे से गलती हो रहा है, प्लीज़ आप उसको कमेंट में ज़रूर रखिएगा। इसके साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ऑल the best, जय हिंद, वंदे मातरम।